हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? मैं हूं आपके मैम इला क्रांति और आज मैं क्लास 11 के मेरे सभी प्यारे प्यारे बच्चों के लिए लेकर के आई हूं एक धमाकेदार सेशन, जिसमें आज हम करने वाले हैं दोलन चैप्टर का पूरा One Shot. एक ही सेशन में पूरा ये चैप्टर हम लोग फिनिश करने वाले हैं। बहुत ही आसान तरीके से आप लोगों को जो है यहाँ पर एक्सप्लेनेशन मिलेगा, जहां पर आप आसानी से काफी अच्छे से रिवाइज कर सकते हैं। एक बार नहीं, दो बार नहीं, बार बार आप इस One Shot को देख करके अपना ये पूरा चैप्टर कर सकते हैं रिवीजन। तो शुरू करते हैं आज का हमारा ये सेशन, जिसमें आज हम कर रहे हैं दोलन चैप्टर का One Shot. तो भाई सबसे पहले हम देखेंगे कि इस One Shot में हम कौन-कौन से टॉपिक्स कवर करने वाले हैं। तो पूरे चैप्टर के हर एक टॉपिक हम कवर करेंगे। आवर्त गति के बारे में समझेंगे, कुछ जितने भी मूलभूत पद होते हैं जो हम दोलनी गति पढ़ने वाले हैं उसके बारे में पढ़ने के बाद हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक यहां पर पढ़ेंगे सरल आवर्त गति, जो कि आपको इलेवेंथ ही नहीं बल्कि ट्वेल्थ के प्रत्यावर्ती धारा चैप्टर में भी बहुत ज्यादा इस्तेमाल होने वाला है। तो इसके अंदर के रिलेटेड जितने भी कॉन्सेप्ट हैं आप लोगों को बहुत अच्छे से ध्यानपूर्वक बेसिक्स क्लियर करना चाहिए, पढ़ना चाहिए, समझना चाहिए। उम्मीद करती हूं कि मेरी बात जरूर मानते हुए ये One Shot आप बार बार जरूर अच्छे से क्लियर करके देख लेंगे। अगला टॉपिक है सरल आवर्त गति में हम एक समान वृत्तीय गति का किस तरह से इस्तेमाल करते हैं, इसको हमको समझना है और इसके लिए हमको सरल आवर्त गति का ग्राफीय निरूपण भी जो है देखना है। इसके बाद हमको कला, कलांतर के बारे में समझना है। सरल आवर्त गति में हमको वेग, त्वरण और विस्थापन के लिए व्यंजक हमको देखने हैं, तो यहाँ पे हमको थोड़ा डेरिवेशन भी करना है। और साथ ही साथ हम सवर-, सरल आवर्त गति में ऊर्जा के बारे में भी हम देखेंगे और सरल आवर्त गति का एक उदाहरण होता है स्प्रिंग, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वैसे आप लोगों ने कार्य, ऊर्जा और शक्ति में भी स्प्रिंग के बारे में पढ़ रखा है, तो काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपको दोलनी गति के रूप में यहाँ पर स्प्रिंग ब्लॉक के निकाय के लिए दोलन आपको देखना है। और स्प्रिंग का अगर हम संयोजन करते हैं तो किस तरह से संयोजन होता है उसको भी हमको समझना है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक इस चैप्टर का सरल लोलक और सेकंड लोलक, जिससे सवाल आपको एग्जाम में मिलेगा ही मिलेगा, चाहे बोर्ड का एग्जाम हो, आपका होम एग्जाम हो या फिर अगर कोई कंपटीशन एग्जाम दे रहे हैं, ये टॉपिक के सवाल आपको मिलने ही मिलने हैं। इसके अलावा हमको पढ़ना है विभिन्न प्रकार के दोलनों के बारे में, तो दोलन गति किस किस प्रकार की होती है, तो थोड़ा उसके प्रकार के बारे में समझने के बाद जो सरल लोलक हमने पढ़ा है, तो सरल लोलक की जगह हम पृथ्वी को ही एक सरल लोलक मान करके इससे तुलना करके, जैसे हम सरल लोलक के लिए आवर्तकाल का जो डेरिवेशन करते हैं, बस उसी से रिलेटेड यहाँ पर पृथ्वी को ही सरल लोलक मानकर उसके लिए हम लोगों को आवर्तकाल का डेरिवेशन जो है देखना होगा और यहाँ पर फॉर्मूला काफी इंपॉर्टेंट होगा। इसके बाद आखिरी टॉपिक होगा आपके इस चैप्टर का अनुनादित दो, अनुनादित दोलन या फिर अनुनाद की स्थिति। छोटा सा थ्योरी है, देख लेंगे, समझ लेंगे। शुरू करते हैं हमारा ये चैप्टर विभिन्न एग्जाम्पल्स के साथ। तो आप लोग वैसे जो है आ, ये जो एग्जाम्पल्स मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं, ये आप लोगों ने रियल लाइफ में सभी बच्चों ने देखा होगा, आपने बचपन से झूला झूला होगा, है कि नहीं। और बिल्कुल इस तरीके से बेल भी आप लोगों ने कई जगह बजाए होंगे जहां पर झूले की गति आप लोगों ने देखी होगी कि किस तरीके से वो क्या कर रहा है, रिपीट कर रहा है, रिपीट कर रहा है, पर एक साम्य स्थिति के दोनों तरफ, साम्य स्थिति मतलब एक मतलब एक पॉइंट के दोनों तरफ इस तरीके से क्या करता है, ये झूला रिपीट करता है। सेम चीज आप लोगों को किसमें देखने के लिए मिलती है, इस तरीके से जो घंटी लगी होती है यहां पर, इस बेल में भी आपको इसी तरीके से जो है ये अंदर का बेल का जो हिस्सा है इस तरीके से आपको जो है रिपीट करता हुआ दिखाई देगा। अब ये पेंडुलम दे, आप देख पा रहे हो, बिल्कुल ये घड़ी का जो पेंडुलम है आप देख पा रहे हो, ये बिल्कुल जो है इसका ये बीच का पॉइंट और इसके दोनों ओर क्या कर रहा है, ये स्विंग कर रहा है, बिल्कुल है ना, गति कर रहा है बिल्कुल। ये एग्जाम्पल। और आपने कभी कोई इंस्ट्रूमेंट्स देखा होगा, उन इंस्ट्रूमेंट्स में जो ध्वनि निकलती है, अगर हम उन ध्वनि की गति की भी बात करें, ठीक है, तो ये सारे के सारे एग्जाम्पल्स जो आप इस पिक्चर में देख पा रहे हो, ये सारे जो है दोलनी गति के एग्जाम्पल्स है। किसके एग्जाम्पल्स है? दोलनी गति के एग्जाम्पल है। लेकिन हमको दोलनी गति समझने से पहले हम लोगों को यहाँ पर आवर्ती गति के बारे में समझना होगा। तो इस पिक्चर में मैं आप लोगों को काफी सारे एग्जाम्पल्स यहाँ पर दिखा रही हूं, ठीक है, ये सारे के सारे एग्जाम्पल और इसके अलावा भी आपको एग्जाम्पल्स जो है सोच करके कमेंट बॉक्स में जरूर लिखने हैं। जैसे कि ये आप देख पा रहे हो कि घड़ी, इस तरह की घड़ी जो है काफी पुराने जमाने के समय में जो है इस्तेमाल करी जाती थी, बट आप लोगों ने भी कभी ना कभी इस तरह की घड़ी जो है जरूर देखी होगी या पिक्चर उसकी देखी होगी जिसमें जो है ये जो इसके नीचे का जो हिस्सा है वो लगातार इस तरीके से क्या कर रहा है, गति कर रहा है। हालांकि ये दोलनी गति में आता है, पर दोलनी गति आवर्ती गति के अंतर्गत आता है। आवर्ती गति का मतलब क्या हो रहा है कि एक समय अंतराल पर बार बार अपनी गति को क्या कर रहा है, दोहरा रहा है, एक निश्चित समय अंतराल में बार बार अपनी गति को दोहरा रहा है, ठीक है, तो वो क्या कहलाती है, आवर्ती गति, जो आपको यहां पर इस एग्जाम्पल में भी देखने के लिए मिलेगी। आप देख पा रहे हो कि किस तरीके से ये रिंग जो है लगातार एक निश्चित समय अंतराल पर बार बार क्या कर रही है, रिपीट कर रही है अपनी गति को। उसी तरीके से ये सरल लोलक है, इसके बारे में हमको आगे डिटेल में पढ़ना है, बट इस तरीके से अगर किसी एक गोल बॉल नुमा संरचना को अगर हम एक रस्सी से ऊपर जो है लटका रहे हैं तो और एक माध्य स्थिति के दोनों ये दोनों ओर ये गति कर रहा है, एक निश्चित समय ये अंतराल में अपनी गति को क्या कर रहा है, रिपीट कर रहा है। और इसके अलावा काफी बेहतरीन सा एग्जाम्पल है ये हमारा सौर मंडल, जिसमें सारे ग्रह उपग्रह की गतियों को आप देख पा रहे हो। और वैसे आप लोगों ने गुरुत्वाकर्षण चैप्टर में इसके बारे में काफी अच्छे से पढ़ा है, आवर्तकाल के बारे में भी आप काफी अच्छे से समझते हैं।
हमने घूर्णी गति भी पढ़ा है, हमने सरल रेखीय गति भी पढ़ा है, हमने जो है बिल्कुल प्रक्षेप्य गति भी पढ़ा है, ठीक है। तो जब हमने वृत्तीय गति, घूर्णी गति जब पढ़ा तो वहां पर भी हम लोगों ने आवर्तकाल के बारे में पढ़ा था। इस चैप्टर में भी आपको जगह जगह जो है आवर्तकाल के बारे में आपको समझना है, पढ़ना है, उसका सूत्र डिराइव करना है। यहाँ पर क्या हो रहा है, सारे ग्रह और उपग्रह अपनी गति, अपनी आ, मतलब यहाँ पर क्या कर रहे हैं, यहाँ पर अपनी गति को एक समान निश्चित समय अंतराल के बाद रिपीट कर रहे हैं, ठीक है। निश्चित समय अंतराल जो है वो उसका आवर्तकाल कहलाता है, है कि नहीं। और उस निश्चित समय अंतराल के बाद बार बार रिपीट करना, इस प्रकार की जो गति है वो क्या कहलाती है, आवर्ती गति। तो एक बार अगर हम अपने क्लास 11 की physics को शुरू से देखें तो सबसे पहले हम लोगों ने सरल रेखीय गति पढ़ा। सबसे पहले सरल रेखीय गति, इसके बाद हम लोगों ने पढ़ा क्या, प्रक्षेप्य गति। प्रक्षेप्य गति के बाद हम लोगों ने पढ़ा था वृत्तीय गति। इसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था घूर्णी गति, जो क्या करती है, किसी घूर्णन अक्ष के सापेक्ष गति करती है, वो घूर्णी गति कहला रही है। आज हम पढ़ रहे हैं क्या, आवर्त गति के बारे में। आवर्त गति क्या कर रही है, एक निश्चित समय अंतराल में अपने आप को क्या कर रही है, अपनी गति को है रिपीट कर रही है, बार बार लगातार, बार बार लगातार। तो ये क्या कहला रही है, ये वाली जो गति है ये आवर्ती गति कहला रही है, ठीक है, आवर्ती गति। अब इस आवर्ती गति के अंतर्गत, इस आवर्ती गति के अंतर्गत ये एग्जाम्पल और ये एग्जाम्पल जो आप देख रहे हो, यहां पर क्या हो रहा है, इसकी एक बीच की स्थिति है। इन दोनों ही एग्जाम्पल्स में क्या है, एक बीच की स्थिति है। तो एक माध्य स्थिति हम इसको बोलते हैं, इस बीच की स्थिति को माध्य स्थिति बोलते हैं। माध्य स्थिति के इधर और उधर, इधर और उधर, बार बार आप देख रहे हो, इधर एंड उधर, बार बार क्या हो रही है, यहां पर गति जो है समान समय अंतराल में दोहराई जा रही है। तो ये इस प्रकार की गति दोलनी गति कहलाती है। तो मैंने अभी आप लोगों को आवर्ती गति के बारे में समझाया। आवर्ती गति के बारे में समझाने के बाद मैंने आपको समझाया दोलनी गति के बारे में, दोलनी गति के बारे में, और इसकी परिभाषाएं भी हम जरूर देखेंगे। आवर्त गति के अंतर्गत यहां पर दोलनी गति आ रही है और दोलनी गति में अभी हम आगे पढ़ने वाले हैं जिस गति का नाम है सरल आवर्त गति, जो कि काफी महत्वपूर्ण है। तो दोलनी गति में सरल आवर्त गति कैसे होती है इसको हम समझेंगे, लेकिन उससे पहले हम यहां पर देख लेते हैं दोलनी गति और आवर्ती गति की परिभाषाएं। तो आप यहां पर देख पा रहे हो कि जब कोई वस्तु एक निश्चित समय के पश्चात, ठीक है, परिभाषा आप देख सकते हो, जब कोई वस्तु एक निश्चित समय के पश्चात उस निश्चित पथ को ही क्या करती है, बार बार दोहराती है, तो वो क्या कहलाती है, आवर्ती गति कहलाती है। दोलन गति की अगर हम बात करें तो यदि कोई पिंड आवर्ती गति में है, ठीक है, और एक ही पथ पर निश्चित बिंदु यानी कि साम्य स्थिति के क्या करता है, इधर और उधर गति करता है या फिर कंपनिक गति करता है, वाइब्रेट अगर करता है, तो इस प्रकार की गति क्या कहलाती है, दोलनी गति कहलाती है। परिभाषा हो गई, बढ़ते हैं आगे।
और यहाँ पर काफी खूबसूरत सा एग्जाम्पल, वैसे तो ये एग्जाम्पल के अलावा भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जो आप लोगों को नीचे कमेंट्स बॉक्स में लिख करके जरूर बताना है। जैसे कि अगर मैं बात करूं हमारे दिलों की धड़कन, वो भी बिल्कुल जो है एक मिनट में बहत्तर बार जो है धड़कती है, अपनी गति को रिपीट करती है, वो भी दोलनी गति का ही एग्जाम्पल है। और खूब सारे एग्जाम्पल जिसमें से ये इंस्ट्रूमेंट्स के जो वायर आप देख रहे हो, ठीक है, ये इंस्ट्रूमेंट्स के जो वायर आप देख रहे हो, गिटार हो या फिर वीणा, कोई भी इस तरीके का इंस्ट्रूमेंट जहां पर इस तरीके के तार का इस्तेमाल किया जा रहा है, यहां पर जो ध्वनि निकल रही है वो यहां पर इन तार के कंपनिक गति यानी कि दोलनी गति के कारण ही वो ध्वनि निकल रही है। खूबसूरत सा जो है यहां पर एक म्यूजिक हमको सुनाई देता है। यहां पर जैसे कि वीणा की बात करेंगे तो यहां पर तो बिल्कुल आपको जो है ये वायर कंपन करता हुआ दिखाई दे रहा है कि किस तरीके से ये अपने माध्य स्थिति के इधर उधर क्या कर रहा है, बार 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 कंपन कर रहा है। कंपनी गति कहलाती है, जो कि दोलनी गति भी जिसको हम क्या कहते हैं, दोलनी गति भी हम कहते हैं। अब हमको इसके मूलभूत पदों के बारे में देखना है। तो भाई सबसे पहले हम लोगों को यहां पर समझना है कि देखो अब यहां पर से हम लोग क्या किया, यहां पर से जो है एक तरह का हम लोगों ने बल लगाया जिसकी वजह से ये क्या कर रहा है, इधर और उधर गति कर रहा है, ठीक है। तो ये जो बीच की स्थिति है यहां पर, ये जो स्थिति है ये क्या कहलाती है, ये जो बीच की स्थिति है ये कहलाती है माध्य स्थिति। अब जब हमने इस पर क्या करा, बाह्य बल लगाया, तो बाह्य बल लगाने की वजह से, जैसे आप मंदिर की घंटी बजा रहे हो, बाह्य बल लगाया आपने और बाह्य बल लगाने की वजह से क्या करेगा, वो माध्य स्थिति के इधर उधर गति करेगा। जब गति करेगा तो ये अधिकतम यहां तक पहुंचने के बाद क्या हो गया, वापस माध्य स्थिति की तरफ आया। उसके बाद जो है इधर अधिकतम पहुंचने के बाद वापस से फिर इधर माध्य स्थिति की तरफ आया। तो ये जो अधिकतम जिस बिंदु पर पहुंच रहा है, अधिकतम जिस बिंदु पर पहुंच रहा है, यहां पर आप देख सकते हैं, वो क्या कहलाता है, चरम स्थिति। क्या कहलाता है, चरम स्थिति। और चरम स्थिति पर पहुंचने के बाद वापस से माध्य स्थिति की तरफ आ रहा है। किधर आ रहा है, वापस से माध्य स्थिति की तरफ आ रहा है। माध्य स्थिति की तरफ वापस लाने के लिए यहां पर प्रत्यानयन बल कार्य कर रहा है। प्रत्यानयन बल के बारे में आप लोगों ने जो है ठोसों के यांत्रिक गुण में भी पढ़ रखा है। अब, अब उसको अपने पहले की पोजीशन में वापस लाने के लिए वहां पर प्रत्यानयन बल लग रहा था। यहां पर भी बिल्कुल ये जो सरल लोलक इस तरीके से सरल दोलनी गति कर रहा है, तो चरम स्थिति पर पहुंचने के बाद जो एक तरह का बल इसको क्या करता है, वापस से माध्य स्थिति पर लाने का प्रयास करता है। कहां लाने का प्रयास करता है, तो वापस से इस माध्य स्थिति पर लाने का प्रयास करता है। लेकिन इसके प्रयास में ये माध्य स्थिति तक पहुंच तो जाता है, पर माध्य स्थिति पर पहुंचने के बाद वापस से ये दूसरी तरफ चरम स्थिति की तरफ गति करने लगता है। इसका कारण है जड़त्व का नियम। क्या कारण है इसका, जड़त्व का नियम, क्योंकि यहां पर सरल, सरल लोलक में जब एक बार हम यहाँ पर बाह्य बल लगाते हैं तो बाह्य बल लगाने के बाद यहाँ पर गति का जड़त्व उत्पन्न हो जाता है। तो प्रत्यानयन बल के द्वारा कोशिश की जा रही है कि इसको हम माध्य स्थिति में वापस ले आए, तो ये माध्य स्थिति की तरफ आता तो है, परंतु वापस से ये विपरीत दिशा में चरम स्थिति की तरफ गति करने लग जाता है। इसका कारण गति का जड़त्व, न्यूटन की गति का पहला नियम है। ठीक है बेटा, तो इस तरीके से ये दूसरी तरफ ये कहां पर पहुंचा, चरम स्थिति पर पहुंचा। दूसरी तरफ चरम स्थिति पर पहुंचने के बाद वापस से इधर क्या करेगा, प्रत्यानयन बल कार्य करेगा, जिसको हम क्या करते हैं, एफ से प्रदर्शित करते हैं। अब ये प्रत्यानयन बल वापस से माध्य स्थिति में लाने की कोशिश कर रहा है, फिर अगेन ये गति के जड़त्व के कारण ये पहली चरम स्थिति पर वापस से चला जाएगा और ये गति बार-बार जो है निश्चित समय अंतराल में, निश्चित पथ में दोहराती रहेगी, दोहराती रहेगी, दोहराती रहेगी। ठीक है, अब यहां पर जब निश्चित पथ में ये दोहरा रही है, ठीक है, तो एक बार, एक बार आप यहां पर देखो, यहां से मान लो कि कहानी शुरू हुई, फिर वापस से यहां आई माध्य स्थिति में, फिर इधर गई, फिर वापस आई। ठीक है, यहां पर एक दोलन पूरा हुआ। क्या हुआ, यहां पर एक दोलन, एक दोलन पूरा हुआ। और एक दोलन को पूरा करने में, एक दोलन को पूरा करने में जितना समय लगा, ये समय क्या कहलाया, आवर्तकाल। एक दोलन को पूरा करने में जितना समय लगा, ये समय क्या कहलाया, आवर्तकाल। आई बात समझ में, आवर्तकाल किसको कह रहे हैं। अब जो भी मूलभूत पद हमने देखे हैं उन सब की परिभाषाएं एक बार हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले माध्य स्थिति की बात करी गई है कि जिस बिंदु के दोनों ओर यहाँ पर जो है दोलनी गति हो रही थी वो साम्य स्थिति या माध्य स्थिति कहलाती है। वापस से कण को माध्य स्थिति पर लाने के लिए जो बल कार्यरत होता है वो क्या कहलाता है, प्रत्यानयन बल कहलाता है। एंड इसके बाद विस्थापन और आयाम की बात करेंगे, तात्क्षणिक विस्थापन की बात करेंगे, तो यहां पर हम डायग्राम में ही देखते हैं कि यहां पर ये जो सरल लोलक है वो क्या हो रहा है, विस्थापित हो रहा है। ठीक है, तो जो ये अधिकतम विस्थापन है, विस्थापन हो रहा है, ये अधिकतम विस्थापन जो है वो क्या कहलाता है, अधिकतम विस्थापन यहां पर आयाम कहलाता है, जिसको हम क्या करते हैं, स्मॉल ए या फिर हम कैपिटल ए से जो है प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, और इस, यहां पर मान लो कि ये जैसे कि ये आया, यहां तक के विस्थापित हुआ, पर्टिकुलर किसी बिंदु तक के विस्थापित हुआ, पर्टिकुलर किसी बिंदु तक के विस्थापित हुआ, तो ये विस्थापन जो है वाई अक्षर से यहां पर प्रदर्शित किया जाता है। इस विस्थापन को यहां पर वाई, वैसे जनरली हम विस्थापन के लिए एक्स अक्षर का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन यहां पर वाई अक्षर के इस्तेमाल करने की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि जब हम इसका ग्राफीय निरूपण करेंगे, ठीक है, तो ग्राफीय निरूपण यहां पर हमारे एक्स और वाई अक्ष में इस प्रकार से जब होगा तो विस्थापन को जो है हम वाई अक्ष से प्रदर्शित किया करेंगे। इस वजह से यहां पर जो है आगे जब ग्राफीय निरूपण वहां पर करना होता है तो वहां पर हम वाई अक्ष में प्रदर्शित करते हैं, इसलिए यहां पर विस्थापन को वाई अक्ष से डिनोट करते हैं। ठीक है, किससे डिनोट करते हैं, वाई अक्षर से डिनोट करते हैं। ठीक है, अब तात्क्षणिक विस्थापन की अगर मैं बात करूं तो किसी पर्टिकुलर टाइम पीरियड पर, तत्क्षण, इस क्षण पर उसका विस्थापन जो है वो क्या कहलाएगा, पर्टिकुलर टाइम पीरियड पर उस कण का विस्थापन तात्क्षणिक विस्थापन कहलाएगा।
और इसकी परिभाषा जल्दी से आप नोट कर सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। विस्थापन के बारे में मैंने आपको बताया, अधिकतम विस्थापन के बारे में भी मैंने आपको बताया। अब विस्थापन का मात्रक ऑब्वियसली मीटर ही होगा, है ना। तात्क्षणिक विस्थापन किसी कण विशेष विशेष पर माध्य स्थिति से एक निश्चित दिशा में जो विस्थापन है उसका तात्क्षणिक विस्थापन कहलाएगा। आवर्तकाल या दोलन काल हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। जब एक दोलन पूरा पूरा करती है उसके बाद वापस से वो उस पथ में दोहराएगी तो एक दोलन पूरा करने में जो समय लगता है वो आवर्तकाल कहलाता है, जिसको हम टी अक्षर से प्रदर्शित करते हैं। और आवर्तकाल बराबर दो पाई बटे ओमेगा भी हम देखते हैं, घूर्णी गति में भी हमने पढ़ा है। उसी प्रकार यहाँ पर जो है रेखीय गति में भी, रेखीय सॉरी सरल आवर्त गति में भी आपको जो है, सरल आवर्त गति में भी आपको आवर्तकाल पढ़ने की जरूरत है। इसके बाद हम बात करेंगे दोलन या फिर कंपन के बारे में। तो दोलन या फिर कंपन, एक दोलन के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। यहां पर मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, बिल्कुल यही परिभाषा आपको जो है नोट करनी है दोलन के लिए भी, ठीक है। चलो वापस से आ जाते हैं, चाहो तो आप स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हो। अब अगला पॉइंट है आवृत्ति, जिसके बारे में अभी तक हमने डिस्कस नहीं किया है, लेकिन अब हम कर लेते हैं। जब दोलन करते हुए वस्तु एक सेकंड में जितना दोलन कर रही है, ठीक है, जैसे कि मान लो कि एक बार ये ए पॉइंट पर पहुंचा, वापस माध्य स्थिति में आने के बाद दोबारा जो है दूसरी चरम स्थिति पर गया, फिर वापस एक पॉइंट पर माध्य स्थिति पर आया, एक दोलन पूरा किया। अब मान लो कि ये एक सेकंड में दस दोलन कर रहा है, एक सेकंड में कितना दोलन कर रहा है, एक सेकंड में दस दोलन कर रहा है। तो एक सेकंड में जितना दोलन या जितना कंपन पूरा करता है वो क्या कहलाती है, उसकी आवृत्ति कहलाती है। आवृत्ति को इस प्रकार से एन से या फिर इस तरीके से न्यू, इसको बोलते हैं न्यू, इसको बोलते हैं एन, और या फिर एफ, इन तीन अक्षरों से जो है आवृत्ति को रिप्रेजेंट किया जाता है। अलग-अलग किताबों में या फिर अलग-अलग टीचर्स के द्वारा अलग-अलग नोटेशंस फॉलो किए जाते हैं, पर उसमें कंफ्यूज होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। और यहाँ पर जो है हम ज्यादातर, यहाँ पर जो है हम ज्यादातर इस तरीके से न्यू से प्रदर्शित करेंगे और इसका आवर्तकाल के साथ रिलेशन जो है इस तरीके से एक बटे टी होता है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि मतलब एक सेकेंड में एक, मतलब एक सेकेंड में जो है कितना दोलन पूरा कर रहा है। इसके बारे में और आगे डिटेल में चर्चा करेंगे, फिलहाल बढ़ते हैं आगे और यहां पर आवृत्ति और आवर्तकाल के बीच का संबंध देख लेते हैं। आवृत्ति और आवर्तकाल के बीच के संबंध में क्या देखना है हमको कि मान लो यहां पर जैसे कि अभी हम लोगों ने आवृत्ति के बारे में और आवर्तकाल दोनों के बारे में हम लोगों ने सेपरेटली जब समझा, तो आवर्तकाल हम लोगों को यहां पर क्या मिला था, दो पाई बटे ओमेगा। और आवृत्ति के लिए हम लोगों ने क्या किया, आवृत्ति के लिए हम लोगों ने देखा कि इस तरीके से एक बटे टी यहाँ पर लिखा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले तो इस फॉर्मूला में हम लोगों को समझ लेना है, ये जो ओमेगा से हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं ये है हमारी कोणीय आवृत्ति, ठीक है। और यहाँ पर जो हम न्यू से रिप्रेजेंट कर रहे हैं ये है हमारी रेखीय आवृत्ति, ठीक है। और यहाँ पर जो टी है वो आवर्तकाल है, आप लोगों को पता ही है, ठीक है। अब यहाँ पर आ, मतलब आ, जब हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक, तो ये जो टी है, ठीक है, ये टी का मतलब क्या हो रहा है कि यहाँ पर टी का मतलब ये है कि एक सेकंड, एक सेकंड में यहाँ पर टी का मतलब जो है यहाँ पर सेकंड है, एक सेकंड में कितना दोलन पूरा कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर जो वन यहाँ पर लिखा है ये जो है दोलनों की संख्या है, ठीक है, क्या है, दोलनों की संख्या, ठीक है। तो यहाँ पर जब है हम लोगों ने यहाँ पर इसके पहले अगर हम देखेंगे जहां पर हमने क्या पढ़ा था, इसका परिभाषा देखा था, परिभाषा किसका, आवृत्ति का देखा था कि दोलन करते हुए वस्तु में एक सेकंड में क्या होता है, जितना दोलन या कंपन पूरा होता है वो क्या कहलाता है, उसकी आवृत्ति कहलाती है। तो यहाँ पर जो है एक सेकंड जो है इसका आवर्तकाल बता, मतलब एक सेकंड जो है आ, समय बताया गया है कि कितने समय में यहाँ पर दोलन काल, कितनी दोलन की संख्या पूरी हो रही है, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग ये आपको जो है रिलेशन बताया गया है, ठीक। तो हम क्या कर सकते हैं, जैसे कि आवृत्ति बराबर यहाँ पर जो है हमारे पास एक बटे टी है, तो टी के जगह में हम क्या रख सकते हैं, टी के जगह में यहाँ पर हम रख सकते हैं दो पाई बटे ओमेगा रख सकते हैं। अब जब इसको आ, मतलब मॉडिफाई करेंगे तो ये हो जाएगा ओमेगा बटे दो पाई। तो यहाँ पर आवृत्ति बराबर इस तरीके से भी जो है आप लिख सकते हैं। एंड आफ्टर ऑल जो आपको रिलेशन मिल रहा है यहाँ पर आवृत्ति और आवर्तकाल के बीच में, वो इस तरीके से मिल रहा है कि आवृत्ति बराबर एक सेकेंड में, एक सेकंड में कितना दोलन पूरा कर रहा है, मतलब कि यहाँ पर आवर्त काल जो है आपका एक सेकंड बताया गया है और एक दोलन यहाँ पर पूरा कर रहा है। लेकिन अगर आपको पूछा परीक्षा में, देखो ये रिलेशन तो हम लोगों ने देख लिया, पर इससे रिलेटेड जो आपको क्वेश्चन पूछता है उसको भी मैं यहाँ पर समझा देती हूँ। यहाँ पर आपको जो आवर्तकाल यानी कि समय, समय यहाँ पर जो है दिया रहता है कि मान लो कि एक मिनट में पूरा कर रहा है, एक मिनट में अगर पूरा कर रहा है तो हमको उसको सेकंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो साठ सेकंड, एक मिनट में मान लो कितना बार दोलन कर रहा है, एक सौ बीस बार दोलन कर रहा है। कितने बार दोलन कर रहा है, एक सौ बीस बार दोलन अगर कर रहा है, तो यहां पर हमको आवृत्ति कैसे निकालनी होगी, तो दोलनों की जो संख्या है, दोलनों की संख्या है वो हमको लिखना होगा, और कितने समय में एक सौ बीस दोलन हो रहे हैं ये जो है समय सेकंड में हम लोगों को लिखना होगा। तो यहाँ पर हमको इसकी आवृत्ति निकल कर आएगी कितनी, दो। अब आवृत्ति का जो मात्रक होता है वो होता है हर्ट्ज में। आवृत्ति का जो मात्रक होता है हर्ट्ज, ये साइंटिस्ट के नाम के आधार पर यहाँ पर मात्रक आवृत्ति का रखा गया है। और परिभाषा के अनुसार इसको जो है कितने समय में कितना दोलन करता है, तो इसको हम साइकिल पर सेकंड भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं आवृत्ति को यहाँ पर हम साइकिल पर सेकंड भी बोलते हैं, जो कि इसका मात्रक भी होता है कि कितने समय में कितना साइकिल पूरा कर रहा है, साइकिल पर सेकंड, वो क्या कहलाएगी इसकी यहाँ पर आ, दोलनी गति की आवृत्ति यहां पर कहलाएगी। ठीक है, ये हो गया आवृत्ति के बारे में और आवृत्ति और आवर्त काल के बीच के रिलेशन के बारे में। बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं यहां पर हम कला की बात करेंगे यहाँ पर। अब कला होता क्या है, क्या होता है कला, इस चीज को समझने के लिए पहले हम ये जो डायग्राम हम देख रहे हैं, ठीक है, ये जो स्प्रिंग इस तरह से गति कर रहा है ये भी दोलनी गति का ही एग्जाम्पल है। अब दोलनी गति का एग्जाम्पल कैसे हुआ, तो आप यहाँ पर ये जो इसकी स्थिति देख पा रहे हो, ये जो है इसकी क्या है, माध्य स्थिति है। अब कोई भी वस्तु अगर माध्य स्थिति के इधर और उधर क्या करेगी, इधर और उधर गति करेगी, तो वो क्या कहलाती है, दोलनी गति कहलाती है। लेकिन जब हम लोगों को दोलनी गति को आगे समझना है तो दोलनी गति को जो है हम आ, मतलब इस तरीके से इधर और उधर रेखीय गति के रूप में इसको हम अंडरस्टैंड नहीं कर सकते, रेखीय गति के रूप में अंडरस्टैंड नहीं कर सकते हैं। इसलिए यहां पर ये जो बार बार रिपीट कर रही है, बार बार रिपीट कर रही है, जैसे कि हम लोगों ने ग्रह, ग्रहों का देखा था, तो इसको हम जो है माध्य स्थिति के दोनों तरफ जो है वृत्तीय गति, एक समान वृत्तीय गति से इस तरीके से रिपीट करते हैं। एक समान वृत्तीय गति इसीलिए बोलते हैं क्योंकि समान समय अंतराल में ये जो है क्या करता है, निश्चित पथ को बार बार दोहराता है। ठीक है, अब यहां पर माध्य स्थिति है ये, तो ये जो बॉल है मान लो कि जब यहां पर आया तो ये क्या हुआ, बिल्कुल ये देखो माध्य स्थिति पर पहुंचा और फिर माध्य स्थिति के इधर घूमते हुए यहां पर चरम स्थिति पर पहुंचने के बाद यहां पर जब गोला आ रहा है तो वापस से ये जो स्प्रिंग है माध्य स्थिति में पहुंच रहा है, फिर अधिकतम स्थिति में पहुंचने के बाद वापस से माध्य स्थिति में आ रहा है। ठीक है, तो इस तरीके से रेखीय गति से ना डिनोट करते हुए हम यहाँ पर क्या करते हैं, इस तरीके से एक समान वृत्तीय गति से डिनोट करते हैं। एक समान वृत्तीय गति के बारे में भी हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन जब दोलनी गति में हम कला को समझते हैं, ठीक है, कला को समझते हैं, तो ये माध्य स्थिति जैसे ही मान लो कि इतना पहुंची, ठीक है, तो ये केंद्र के साथ क्या बनाती है, केंद्र के साथ एक कोण बना रही है। ये कोण जो है यहां पर केंद्र के साथ जो कोण बना रही है और मतलब ये किस पॉइंट तक के पहुंच रही है उसको जैसे कला इसकी परिभाषा के अनुसार हम यहाँ पर देख लेते हैं। I think आप इस डायग्राम से ज्यादा बेहतर तरीके से समझ पाओगे। ठीक है, बिल्कुल वही डायग्राम देखो, यहाँ पर कोई भी वस्तु जो है वृत्तीय गति कर रही है। अब वृत्तीय गति करते हुए, वृत्तीय गति करते हुए जैसे कि ये यहाँ पर कहां पहुंची, माध्य स्थिति पर पहुंची। ठीक है, अब जैसे ही ये माध्य स्थिति पर पहुंची तो आप यहां पर देख पा रहे हो ये बॉल, ये बॉल जो है इसकी गति को प्रदर्शित कर रहा है। जैसे ही यहां पर देखो ये माध्य स्थिति पर पहुंची, माध्य स्थिति पर पहुंचने के बाद देखो ये जैसे जैसे साथ साथ गति कर रहा है वैसे ही ये साथ साथ गति करते हुए ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला जो पॉइंट है आपको डिनोट कर पा रहा है कि इस तरीके से हम जब इसको एक समान वृत्तीय गति के रूप में सरल आवर्त गति को एक्सप्लेन कर रहे हैं, लेकिन जब हमको उसको ग्राफीय रूप में निरूपण हमको करना है तो एक तरह से हम लोगों को यहाँ पर साइन वेव के रूप में यहां पर हम क्या कर रहे हैं, विस्थापन को निरूपित कर पा रहे हैं। ठीक है, और ये जो कोण यहां पर बना रहा है, जो कोण के बारे में मैंने आप लोगों को बताया, इस कोण के बारे में जो मैंने आपको बताया कोण थीटा, ये क्या कहला रही है, इस दोलनी गति की कला कहला रही है। क्या कहला रही है यहाँ पर? इस दोलनी गति की कला कहला रही है। और जैसे कि मान लो कि यहाँ पर ये जो गति कर रहा है कोणीय वेग ओमेगा से गति कर रहा है, ठीक है, कोणीय वेग ओमेगा से गति कर रहा है और यहाँ पर जो ओमेगा से गति कर रहा है तो आप जो है यहाँ पर ये जो है ये ओमेगा हो गया, ठीक है, ये क्या हो गया, ओमेगा हो गया। कितने समय में गति करा, तो मान लो कि ये टी समय में गति करा, ठीक है, तो यहाँ पर जो है आपका ये किस तरह से निकल जाएगा, थीटा बराबर ओमेगा बटे टी से आपका ये रिलेशन निकल जाएगा, जिसको आप ओमेगा बराबर सॉरी हाँ सॉरी ये जो है आप इसको करेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर जो है ओमेगा बराबर ओमेगा बराबर ये क्या हो जाएगा, थीटा बटे टी यहाँ पर हो जाएगा। यहाँ से आपका थीटा बराबर ओमेगा टी जो है कला के रूप में आएगा। और आगे इस चीज को समझेंगे, पर देखते हैं हम इसकी परिभाषा को यहाँ पर कि जब यहाँ पर एक कंपन कर रहे कण के लिए किसी क्षण कला उसकी तात्क्षणिक विस्थापन की स्थिति, तात्क्षणिक विस्थापन की स्थिति और कंपन की दिशा को निरूपित करती है। तो यहाँ पर विस्थापन की स्थिति और दिशा ये बहुत ही महत्वपूर्ण शब्द है। एक वापस से एक बार समझो आप यहाँ पर कि जैसे कि यहाँ पर ये सरल लोलक गति कर रहा है, जिसको हम एक समान वृत्तीय गति से यहाँ पर दिखा रहे हैं, एक समान वृत्तीय गति से जब हम दिखा रहे हैं और इसके बाद जब हम इसका ग्राफीय निरूपण इस तरीके से कर रहे हैं, तो I think आपको इस चित्र के माध्यम से काफी अच्छे से क्लियर हो पा रहा है कि किस तरीके से साइन वेव से हमको इसको दर्शाना है। और यहाँ पर ये विस्थापन, कोणीय विस्थापन जब यहाँ पर हो रहा है, थीटा इसका क्या है, थीटा जो है ये इसका कोणीय विस्थापन है और ओमेगा क्या है, इसका कोणीय वेग है, ठीक है। और कोणीय विस्थापन और कोणीय वेग के बारे में आप लोगों ने घूर्णी गति में भी बिल्कुल इसी प्रकार से और वृत्तीय गति में भी बिल्कुल इसी प्रकार से पढ़ा था। और यहाँ पर हम दोलनी गति को भी ये एक समान वृत्तीय गति के रूप में जो बता रहे हैं, तो बिल्कुल वो सारी चीजें जो आप लोगों ने वृत्तीय गति और घूर्णी गति में पढ़ी है वही सारी चीजें हम यहाँ पर वापस से जो है देख रहे हैं, ठीक है, वापस से देख रहे हैं, समझ रहे हैं। और यहाँ पर जो है आर त्रिज्या यहाँ पर दिखाई गई है। तो इसके अलावा हम लोगों ने जो है कोणीय वेग और रेखीय वेग के बीच का रिलेशन भी है जो आप लोगों को यहाँ पर काम आ सकता है। फिलहाल ये जो कोणीय विस्थापन थीटा जो है यहाँ पर कला कहला रही है और दोलनी गति में इसको जो है हम फाई अक्षर से जो है आ, मतलब आ, नहीं, यहाँ पर जो है ये कला है थीटा से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्योंकि ये जो है जीरो से शुरू हो रहा था, माध्य स्थिति से शुरू हो रहा था, कहां से शुरू हो रहा था, माध्य स्थिति से शुरू हो रहा था। लेकिन अगर ये माध्य स्थिति से शुरू नहीं हुआ, ठीक है, माध्य स्थिति से शुरू नहीं हुआ, यहां किसी पॉइंट से शुरू हुआ या फिर यहां किसी पॉइंट से शुरू हुआ, ठीक है, तो उसके बारे में भी जो है हम समझेंगे आगे। पर बढ़ते हैं फिलहाल आगे, कोणीय आवृत्ति की बात करते हैं। तो अभी अभी मैंने आप लोगों को ओमेगा को डिनोट करके बताया कोणीय वेग, ठीक है, तो यहाँ पर कोणीय वेग या कोणीय आवृत्ति दोनों को ही हम क्या कर रहे हैं, ओमेगा से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है, ओमेगा से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। कण के कला कोण में समय के सापेक्ष जो परिवर्तन की दर है, जो हम लोगों ने यहाँ पर थीटा में समय के सापेक्ष जो परिवर्तन की दर देखी, यही आपकी कोणीय आवृत्ति कहला रही है, जो कि आप लोगों ने घूर्णी गति में भी पढ़ा है। कोणीय वेग यानी कोणीय आवृत्ति के बारे में, ठीक है। तो दोनों ही चीजें यहाँ पर कोणीय वेग और कोणीय आवृत्ति दोनों के लिए एक ही नोटेशन यहाँ पर इस्तेमाल किया जा रहा है, ठीक है। अब कोणीय आवृत्ति के बाद, कोणीय आवृत्ति के बाद आपको देखना है सरल आवर्त गति के बारे में। यहां पर जो है सरल आवर्त गति के बारे में जब आप देखेंगे तो ये कुछ एग्जाम्पल्स आप देख पा रहे हो, ठीक है। ये कुछ एग्जाम्पल्स, वैसे ये एग्जाम्पल्स हम पहले भी देख चुके हैं, पर यहां पर जो साइन फंक्शन के रूप में ग्राफीय रूप में जो निरूपित हो रहे हैं दोलनी गति, ठीक है, अब यही यही जो है सरल आवर्त गति भी कहलाती है। और यहां पर कोई वस्तु अगर अपनी माध्य स्थिति के दोनों ओर एक सरल रेखा में आवर्ती गति कर रही है, आवर्ती गति कर रही है मतलब बार बार रिपीट कर रही है, एक निश्चित पथ में निश्चित समय अंतराल के बाद क्या कर रही है, दोहराई जा रही है। तो आवर्ती गति में हम लोगों ने दोलनी गति दोलनी गति को पढ़ा था और दोलनी गति और आवर्ती गति को समझने के बाद हम उनके एक रूप के बारे में पढ़ रहे हैं जिसको हम सरल आवर्त गति से जानते हैं। सरल आवर्त गति कुछ और नहीं बल्कि दोलनी गति और आवर्ती गति ही है, ठीक है, जिसको इस तरीके से परिभाषित किया जा रहा है। और सरल आवर्त गति का यहाँ पर नाम दिया गया है कि कोई वस्तु अगर माध्य स्थिति के दोनों ओर, माध्य स्थिति के दोनों तरफ एक सरल रेखा में गति कर रही है, ठीक है, तो वो क्या कहला रही है, दोलनी गति कहला रही है। तो एक जो है यहाँ पर आपको सरल लोलक के लिए दिखाया गया है एक तरह से, और यहाँ पर एक जो है आपको किसके लिए दिखाया गया है, स्प्रिंग के लिए दिखाया गया है। किसके लिए दिखाया गया है, स्प्रिंग के लिए दिखाया गया है। और लगातार यहाँ पर दोनों ही प्रकार के सरल आवर्त गति में जो है साइन वेव बन रहे हैं, जिसका ग्राफीय निरूपण और हमको डिटेल में समझना है आगे। फिलहाल हम देखते हैं यहाँ पर सरल आवर्त गति के जो दो प्रकार है, ठीक है। तो देख रहे हो यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो है विस्थापन जब हो रहा है तो यहाँ पर क्या है, कोण के रूप में विस्थापन हो रहा है, लेकिन यहाँ पर जो विस्थापन हो रहा है ये जो है रेखीय रूप में विस्थापन हो रहा है, बिल्कुल एक बार इधर विस्थापन, एक बार इधर विस्थापन, फिर इधर और इधर, ठीक है, माध्य स्थिति के दोनों तरफ। तो यहाँ पर इस तरह से सरल आवर्त गति के दो प्रकार हो जाते हैं, जो कि एक रेखीय सरल आवर्त गति कहलाती है जिसका उदाहरण हमारा स्प्रिंग है। अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि माध्य स्थिति पर लाने के लिए प्रत्यानयन बल तो दोलनी गति के हर में कार्य करता है, यहां पर रेखीय गति के लिए भी कार्य करेगा, लेकिन यहां पर यहां पर क्या होगा, जो प्रत्यानयन बल है, यहां पर ये स्प्रिंग में देख लो कि यहां पर जो ये प्रत्यानयन बल है वो क्या होगा, इस विस्थापन के समानुपाती होगा। और जब यहां पर हम विस्थापन के चिन्ह को हटाते हैं तो यहां पर हम लोगों को क्या मिलता है, स्प्रिंग नियतांक या प्रत्यानयन बल नियतांक हम लोगों को मिलता है, जिसको हम माइनस के से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है, माइनस के से प्रदर्शित करते हैं। लेकिन जब हम कोणीय सरल आवर्त गति की बात करते हैं तो यहाँ पर कण का जो प्रत्यानयन बल आघूर्ण लगता है, क्योंकि देखो जब कोण की बात आती है तो बल नहीं बल्कि बल आघूर्ण से हम चीजों को जो है ज्ञात करते हैं। आपने घूर्णी गति में भी कोणीय विस्थापन, कोणीय त्वरण के बारे में पढ़ा, जहां पर हम लोगों ने बल आघूर्ण बहुत अच्छे से देखा था। अब जब सरल लोलक की बात है तो वहां पर प्रत्यानयन बल आघूर्ण और कोणीय त्वरण सदैव कोणीय विस्थापन के क्या होते हैं, समानुपाती होते हैं। मतलब कि यहाँ पर जो ये कोणीय विस्थापन हो रहा है, जो यहाँ पर बल आघूर्ण या बल आघूर्ण को हम टाउ अक्षर से प्रदर्शित करते हैं और कोणीय त्वरण को हम अल्फा से प्रदर्शित करते हैं। सेम हम लोगों ने घूर्णी गति में भी किया था, ठीक है। तो ये जो दोनों ही किसके समानुपाती होते हैं, तो यहाँ पर जो है किसके समानुपाती होते हैं, यहाँ पर रेखीय गति में विस्थापन के समानुपाती थे, लेकिन यहाँ पर y के समानुपाती ना होकर के किसके समानुपाती होंगे, कोणीय विस्थापन के समानुपाती होंगे। किसके समानुपाती होंगे, कोणीय विस्थापन, मतलब कि थीटा के समानुपाती होंगे, ठीक है। तो सरल आवर्त गति के प्रकार देखने के बाद ये कुछ विशेषताएं आप देख सकते हो कि सरल आवर्त गति जो है आवर्ती गति होती है, सरल रेखा के अनुदिश माध्य स्थिति के दोनों तरफ गति करती है। ऑलरेडी हम सारी चीजें पढ़ चुके हैं कि विस्थापन के अनुक्रमानुपाती होती है और वस्तु पर लगने वाला त्वरण सदैव माध्य स्थिति की ओर होता है। किधर होता है जो त्वरण लगता है, माध्य स्थिति की ओर, क्योंकि बल प्रत्यानयन बल लग रहा है और प्रत्यानयन बल ही यहाँ पर माध्य स्थिति की तरफ है, तो ऑब्वियस ही बात है जिस दिशा में बल होगा उसी दिशा में क्या होगा, त्वरण भी होगा। तो ये सिंपल सी बात है जो सरल आवर्त गति की विशेषताएं। अब आवश्यक शर्त की हम बात करते हैं कि यहाँ पर सरल आवर्त गति किसी भी वस्तु में तभी होगी जब वह वस्तु दोलनी गति कर रही होगी। तो वहां पर दोलनी गति और आवर, आवर्ती गति को मिला करके, देखो आवर्ती गति के और भी बहुत प्रकार हो सकते हैं, राइट, पर यहां पर आवर्ती गति में हम लोगों ने दोलनी गति पढ़ा। तो अगर कोई कण दोलनी गति कर रहा है तभी वह क्या होगा, सरल आवर्त गति के अंतर्गत आएगा, जहां पर कुल यांत्रिक ऊर्जा क्या होती है, संरक्षित होती है। यांत्रिक ऊर्जा का मतलब गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा से है। इसके बारे में भी हम लोगों को सरल आवर्त गति में ऊर्जा के बारे में समझना है कि यहाँ पर, और चरम स्थिति की जो बात कर रहे हैं, जो मैक्सिमम विस्थापन जो रहा है, अधिकतम विस्थापन, चरम स्थिति, ठीक है, आयाम जिसको हम आयाम के नाम से जान रहे हैं, वो प्रॉपरली परिभाषित होना चाहिए, क्योंकि सरल आवर्त गति में जब हम साइन फंक्शन से प्रदर्शित करेंगे तो ये सारी चीजों को जो है हमको क्या करना है, निरूपित करना है। अब जैसे कि हमने बात करी, एक एग्जाम्पल मैंने आप लोगों को स्प्रिंग का दिखाया था, जहां पर मैंने आप लोगों को जो है माध्य स्थिति, चरम स्थिति, वापस से माध्य स्थिति, फिर से चरम स्थिति करके उसको एक समान वृत्तीय गति से जो है दर्शाया जाता है। यहां पर फिर से आप समझेंगे कि क्यों यहां पर एक समान वृत्तीय गति और सरल आवर्त गति को एक दूसरे से रिलेट किया गया है। क्यों किया गया है? क्योंकि देखो यहां पर ये जो डायग्राम हम लोगों ने देखा था, वापस से हम उस डायग्राम पर पहुंचते हैं एक बार तो आपको काफी अच्छे से समझ आएगा। ये डायग्राम, ठीक है, ये डायग्राम जो मैंने एज it is explain किया था, बिल्कुल यही बात वहां पर एक समान वृत्तीय गति में बताई जा रही है, ठीक है। माध्य स्थिति के दोनों ओर जो है गति कर रहा है। अब इसको रेखीय गति के रूप में जो है हमको दर्शाना मुश्किल है, इस वजह से हम यहाँ पर सरल आवर्त गति को दर्शाने के लिए क्या करते हैं, सरल आवर्त गति को दर्शाने के लिए हम एक समान वृत्तीय गति का इस्तेमाल करते हैं। और ये एक समान वृत्तीय गति का जो हम ग्राफीय निरूपण करते हैं तो फिर इस ग्राफ में ये जो है ये सरल आवर्त गति दिखा रहा है, ये बॉल सरल आवर्त गति दिखा रहा है, राइट। दूसरा कलर लेते हैं तो ज्यादा अच्छे से क्लियर होगा। ये बॉल यहाँ पर सरल आवर्त गति दिखा रहा है, जिसको रेखीय रूप में हम लोग नहीं डिनोट कर सकते, इसलिए हम इसको वृत्तीय गति, एक समान वृत्तीय गति के रूप में डिनोट कर रहे हैं। और इसका जो ग्राफ यहां पर बनेगा ये बिल्कुल ग्राफीय निरूपण, अभी यही सेम चीज मैं आपको करके दिखाऊंगी, ठीक है। तो बिल्कुल ये ग्राफ में ये जो बॉल की गति माध्य स्थिति से चरम स्थिति, माध्य स्थिति से चरम स्थिति, फिर वापस से माध्य स्थिति, फिर चरम स्थिति, फिर वापस से माध्य स्थिति, बिल्कुल यही चीज आपको यहां पर दिखाई जा रही है। माध्य स्थिति से चरम स्थिति, फिर माध्य स्थिति, फिर वापस से चरम स्थिति, विपरीत दिशा में, फिर माध्य स्थिति, ठीक है। तो स्थिति और दिशा की बात होती है, किसकी बात होती है, स्थिति और दिशा की बात होती है, जो कि हमने परिभाषा में भी देखी थी, ठीक है। तो वही चीज आपको यहां पर आगे जो है उस चीज के बारे में हम डिटेल में चर्चा करने वाले हैं, एक समान वृत्तीय गति तथा सरल आवर्त गति के बारे में। और इस तरह से लगातार साइन फंक्शन जो है आगे बढ़ता रहता है, बिल्कुल इस तरीके से साइन फंक्शन आगे लगातार बढ़ रहा है, ठीक है। अब यहां पर इस चीज को हम ऑलरेडी वैसे देख चुके हैं, पर डिटेल में समझते हैं। ये थीटा यहां पर क्या है, कोणीय विस्थापन, ठीक है। कोणीय विस्थापन जो है हम लोगों को ओमेगा बराबर थीटा बटे टी से हम लोगों को ये मिला था, वेग बराबर विस्थापन बटे समय, वेग बराबर विस्थापन बटे समय, जहां से हमको थीटा बराबर ओमेगा टी मिल गया था। तो यहां पर थीटे की जगह में हम लोग क्या लिख सकते हैं, थीटा बराबर ओमेगा टी यहां पर लिख सकते हैं। अब एकांतर कोण से, क्योंकि ये वाला कोण ओमेगा टी है तो ये कोण जो है एकांतर कोण से ओमेगा टी हो गया। अभी आगे हम जब समीकरण व्यंजक निकालेंगे तो वहां पर ये चीज काम आएगी, तो इसलिए प्लीज आप इसको ध्यान से समझना, ठीक है। अब यहां पर आप, आप देख सकते हैं कि विस्थापन की जब हम लोगों ने परिभाषा पढ़ी थी दोलनी गति के लिए, तो वहां पर हम लोगों ने देखा था कि किसी पर्टिकुलर टाइम पीरियड पर, जैसे कि मान लो कि यहां तक इस बिंदु तक, ए बिंदु तक अगर पहुंच रहा है, ठीक है, दोलनी गति जो है इस ए बिंदु तक अगर पहुंच रहा है, ठीक है, तो ये क्या कहलाता है, विस्थापन, जिसको हम क्या करते हैं, वाई से रिप्रेजेंट करते हैं। अब यहां पर इस दोलनी गति में अधिकतम विस्थापन इस बिंदु तक ही हो सकता है, तो ये अधिकतम विस्थापन यहां पर क्या कहलाता है, आयाम कहलाता है। ऑलरेडी सारी चीजें हम लोगों ने दोलनी गति में पढ़ ली है, जो कि सरल आवर्त गति में भी होगा, ठीक है। अब जब ये अधिकतम विस्थापन तक पहुंचता है, ठीक है, तो एक दोलन पूरा करने में आवर्तकाल कितना लगता है, एक दोलन पूरा करने में आवर्तकाल जो लगता है टी। तो जब ये पहली चरम स्थिति पर पहुंचेगा तो कितना समय लगेगा, टी बाई फोर समय, मतलब एक आवर्तकाल का एक चौथाई हिस्सा यहां पर लगेगा। आई बात समझ में? अब वापस से वापस से जब माध्य स्थिति पर पहुंचेगा तो आधा आवर्तकाल पूरा करेगा और फिर विपरीत दिशा में ये क्या करेगा, विपरीत दिशा में, जैसे कि ये ये जो है पहली चरम स्थिति पर पहुंचा, फिर यहां पर विपरीत दिशा में दूसरी चरम स्थिति पर पहुंचने के बाद जो है वापस से यहाँ पर माध्य स्थिति पर पहुंचेगा एक दोलन काल यानी कि एक आवर्त काल टी समय पर, ठीक है। तो समझ में आ रहा है कि वापस से जब माध्य स्थिति में आएगा तो आधा आवर्त काल और अगेन नेक्स्ट आधे आवर्त काल में जो है ये फिर दूसरे चरम स्थिति पर पहुंचकर जो है वापस से माध्य स्थिति पर आएगा। तो इस तरीके से हम सरल आवर्त गति के ग्राफ को निरूपित करते हैं। अब यहाँ पर सरल आवर्त गति के ग्राफ में हमने किया क्या है, तो हमने जो है यहाँ पर विस्थापन को समझा है। ये हमारा एक्स अक्ष है, ये हमारा वाई अक्ष है, है ना। अब यहां पर मतलब माध्य स्थिति से जो है, माध्य स्थिति से बिल्कुल ये आपकी दोलनी गति शुरू हो रही थी। अब यहां पर इस बिंदु पर अधिकतम आयाम चरम स्थिति पर पहुंच रही थी, ठीक है, और वापस से माध्य स्थिति पर आ रही थी, ठीक है। तो यहां पर कितने समय में पहुंच रही थी, टी बाई फोर, और यहां पर कितने समय में पहुंच रही थी, टी बाई टू। फिर वापस से विपरीत दिशा में ये न्यूनतम आयाम मतलब कि विपरीत दिशा में विपरीत दिशा में अधिकतम आयाम तक पहुंची कितने समय में, तो ये तीन चौथाई समय में, तीन चौथाई समय के बाद पूरे टी समय में, पूरे टी समय में ये जो है वापस से कहां पहुंची, माध्य स्थिति पर पहुंची। तो यही क्या है, समय के अनुसार यहां पर जो एक्स अक्ष है वो किसको प्रदर्शित कर रहा है, समय को प्रदर्शित कर रहा है, और ये वाई अक्ष किसको प्रदर्शित कर रहा है, विस्थापन को प्रदर्शित कर रहा है। किसको प्रदर्शित कर रहा है, विस्थापन को प्रदर्शित कर रहा है। और यहां पर जो कला है वो जीरो से शुरू हो रहा है, कहां कहां से शुरू हो रहा है, तो यहां पर कोणीय विस्थापन कहां से शुरू हो रहा है, जीरो से शुरू हो रहा है, ठीक है, जीरो से शुरू हो रहा है। लेकिन अगर हो सकता है कि ये माध्य स्थिति से ना शुरू हो करके किसी बिंदु से शुरू हो, तो उसके बारे में भी हम आगे पढ़ेंगे। फिलहाल जो अभी हम लोगों ने देखा, यहां पर जो देखा, ठीक है, ये सरल आवर्त गति का ग्राफीय निरूपण, ठीक। ग्राफीय निरूपण के बाद हम यहां पर समझेंगे, देखो जैसे कि हम इस बिंदु को क्या लेते हैं, ये जो हम लोगों ने देखा अगर माध्य स्थिति से शुरू हो रहा है तब हमने ग्राफीय निरूपण देखा, ठीक है, माध्य स्थिति से शुरू हो रहा है। अब जैसे कि इस गति को हम वृत्तीय गति से प्रदर्शित कर रहे थे, तो ये जो बिंदु है, ये जो बिंदु है यहाँ पर आ, मतलब जीरो डिग्री पर ये माध्य स्थिति है, जीरो डिग्री पर ये माध्य स्थिति है। लेकिन मान लो कि शुरू हुआ यहां से, एक पहला पॉइंट, या फिर मान लो कि शुरू हुआ यहां से, ठीक है, तो उसके लिए हम ये ग्राफ देखेंगे, ठीक है। मान लो कि पहले पॉइंट से शुरू हुआ, पहले पॉइंट से शुरू हुआ, इसका मतलब यहां पर शुरुआत जीरो से ना होकर के कहां से हो रही है, इस बिंदु से शुरुआत हो रही है, ठीक है, यहां पर शुरुआत इस बिंदु पर हो रही है। तो यहां पर जो हम लोगों ने कला कोण के बारे में पढ़ा था, कोणीय विस्थापन यानी कि कला कोण के बारे में पढ़ा था, तो यहां पर इसको जो है हम फाई अक्षर से निरूपित करेंगे कि यहां पर जो आ, जीरो डिग्री से ना शुरू होकर के किसी मान लो कि पंद्रह डिग्री से शुरू हो या कहीं से मतलब किसी बिंदु से शुरू हो, कितने कोण से शुरू हो, यहां पर जैसे कि ये कोण है तो यहां पर मान लो कि यहाँ पर ओमेगा टी जो है ये है, ओमेगा टी ये है और फाई जो है ये है, है ना। तो ये क्या कहला रहा है यहाँ पर, कला कोण कहला रहा है। क्या कहला रहा है, कला कोण कहला रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये जो विस्थापन थीटा है इसको हम कैसे लिखेंगे, ओमेगा टी प्लस फाई। क्या लिखेंगे हम, ओमेगा टी प्लस फाई, ठीक है, इस तरीके से निरूपित करेंगे। अब लेकिन मान लो कि ये जो है ऊपर की तरफ से शुरू हो रहा है तो ऊपर का सिरा जो है धनात्मक है। अब नीचे का सिरा क्या होता है, नीचे का सिरा जो है वो ऋणात्मक होता है। तो मान लो कि नीचे से शुरू हुआ, ठीक है, वैसे तो ये जीरो से शुरू होकर के दिखा रहा है, लेकिन मान लो कि यहां से कहीं से शुरू हुआ, यहां से कहीं से शुरू हुआ, ठीक है, ये दूसरा पॉइंट, दूसरा पॉइंट जो मैंने आप लोगों को बताया, अगर यहां से शुरू हुआ तो यहां पर जो, यहां पर ये जो कला कोण है इसको हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो थीटा बराबर ओमेगा टी माइनस फाई, क्योंकि ये वाई अक्ष के नेगेटिव साइड से शुरू हो रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है हम रिप्रेजेंट करेंगे। अब इसी चीज को यहां पर हम समझेंगे कला, ठीक है। तो सरल आवर्त गति में जो कण की कला है, ठीक है, अब सरल आवर्त गति कर रहे कण की स्थिति और दिशा का ज्ञान करती है। इसके पहले हम लोगों ने दोलनी गति के बारे में पढ़ा था, तो वहां पर हम थीटा से रिप्रेजेंट कर रहे थे, लेकिन यहां पर सरल आवर्त गति में जो है जरूरी नहीं है कि जीरो से शुरू हो, इस वजह से हम इसको क्या कर रहे हैं, फाई अक्षर से रिप्रेजेंट कर रहे हैं कला कोण को। किसको हम कला कोण को फाई अक्षर से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, क्योंकि सरल आवर्त गति की ये कण की स्थिति और दिशा का ज्ञान कराती है। अब ये चीज मैंने ऑलरेडी आपको इस डायग्राम के माध्यम से यहां पर समझा दिया है। अब यही चीज आपको यहां पर बनाकर दिखाई गई है। ये जो है नेगेटिव वाई अक्ष से अगर हो रहा है तो यहां पर जो है ये क्या है, माइनस फाई कला कोण है इसका, और यहां पर जो है अगर धनात्मक दिशा से शुरू हो रहा है, देखो ये इस बिंदु से शुरू हो रहा है, तो ये क्या है, फाई, ठीक है। अब अगर मान लो कि यहां पर दो तरह के कोण हैं, एक जो है ये माइनस फाई क्योंकि माइनस वाई अक्ष से शुरू हो रहा है, और ये फाई, ठीक है। अब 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 यहां पर जो है कोणीय विस्थापन को हम लोगों ने यहां पर क्या किया था, ओमेगा टी माइनस फाई से रिप्रेजेंट किया था, यहां पर ओमेगा टी प्लस फाई से रिप्रेजेंट किया, ठीक है। अब कलांतर की जैसे कि बात करेंगे, यहां पर कलांतर की अगर बात करेंगे तो यहां पर दो कोण, दो कला कोण है ना, कला कोण के बीच का अंतर वो क्या कहलाएगा, कलांतर कहलाएगा। जैसे दो कला कोण के बीच का अंतर, जैसे कि हमारे पास दो कोण है तो phi two minus phi one, तो दो कोण के बीच का अंतर ये आपका क्या कहलाएगा, कलांतर कहलाएगा। तो हो सकता है कि कहीं पर आपको दो कोण के बीच का अंतर हो, ठीक है। तो ये चीज आपको समझनी है और ये समझने के बाद हमको यहाँ पर सरल आवर्त गति के विभिन्न व्यंजकों को समझना है। अब विभिन्न व्यंजक में सबसे पहले हम देखेंगे क्या, विस्थापन समीकरण हम देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर विस्थापन समीकरण, ये कोणीय विस्थापन हो गया, लेकिन हम लोगों को विस्थापन समीकरण यहाँ पर y का समीकरण निकालना है। उसके बाद सरल आवर्त गति का, सरल आवर्त गति का जो वेग है तो वेग समीकरण हम देखेंगे, ठीक है।
वेग समीकरण देखेंगे और वेग समीकरण देखने के बाद हम देखेंगे क्या, त्वरण समीकरण देखेंगे। तो इस तरीके से हम लोगों को तीन समीकरण देखने हैं। सबसे पहले यहां पर जब हम बात करेंगे किसकी, विस्थापन के समीकरण की जब हम बात करेंगे तो इस इस चीज को हम लोगों ने डिटेल में ऑलरेडी समझ रखा है कि हम लोगों को यहाँ पर ये चीज कैसे प्राप्त हुई थी, एक समान वृत्तीय गति, सरल आवर्त गति। तो ओमेगा बराबर थीटा बटे टी ऑलरेडी मैं एक्सप्लेन कर चुकी हूं, जहां से आपको थीटा बराबर क्या मिल गया, थीटा बराबर आपको मिल गया ओमेगा टी, थीटा बराबर आपको क्या मिल गया, ओमेगा टी। ठीक है, अब इसका ग्राफीय निरूपण जब हम लोगों ने किया था तो हम लोगों को साइन फंक्शन मिल रहा था, साइन फंक्शन मिल रहा था। ये चीज जो मैं आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुकी हूं, ग्राफीय निरूपण सरल आवर्त गति का अधिकतम आयाम पर पहुंच रहा था। ठीक है, और यहां पर जो है न्यूनतम आयाम पर पहुंचने के बाद एक आवर्तकाल में इस तरीके से T by two, T by four, T by two और थ्री टी बाई फोर और टी, इस तरीके से हम यहाँ पर समय अंतराल को समझते हुए अधिकतम आयाम, न्यूनतम आयाम और टोटल आवर्तकाल में हम यहाँ पर ग्राफीय निरूपण किए थे। ठीक है, अब ये जो ग्राफीय निरूपण किए हैं इसको हमको समीकरण के रूप में प्राप्त करना है। कैसे भाई, कैसे करेंगे? ठीक है, तो ऐसे करेंगे बेटा कि यहाँ पर ये जो विस्थापन है, अगर मान लो कि इस बिंदु पर ये जो विस्थापन हो रहा है इसको हम क्या कंसिडर कर रहे हैं, यहाँ पर y कंसिडर कर रहे हैं। ठीक है, अब हमको इस y के समीकरण को यहाँ पर ज्ञात करना है। तो इसको ज्ञात करने के लिए हम कैसे ज्ञात कर सकते हैं, अगर मान लो कि इस बिंदु तक के पहुंच रहा है, ठीक है, तो ये अपनी माध्य स्थिति से कोणीय विस्थापन थीटा पर है। कितने विस्थापन पर है, कोणीय विस्थापन थीटा पर है। ठीक है, तो इस कोण के माध्यम से, इस कोण के माध्यम से अगर हम त्रिकोणमिति का इस्तेमाल करेंगे तो त्रिकोणमिति की सहायता से, त्रिकोणमिति की सहायता से जो है ये एकांतर कोण, ये ज्यामिति से ओमेगा टी और ओमेगा टी कोण जो होगा वो तो आपको समझ में आ ही रहा है। ठीक है, यहां पर हम कलर थोड़ा चेंज करते हैं ताकि आपको यहां पर क्लियर दिखे। ठीक है, तो ये ओमेगा टी है ना, ये एकांतर कोण से होगा और ये समझ जाओ ये एक कोण बन रहा है, ये एक कोण और ये एक कोण है ना। अब यहां से आ, कोण जो बन रहा है, ठीक है, तो यहां पर हम लोग निकालेंगे क्या, साइन थीटा। साइन थीटा, चलो भाई निकालते हैं साइन थीटा। साइन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण। ठीक है, तो यहां पर कोण के सामने वाला लंब और यहां पर आप देख पा रहे हो ये ओ एम के समानांतर है, तो यहां पर लंब आपका हो जाएगा क्या, ओ एम। ठीक है, और कर्ण की अगर हम बात करें तो ये जो ओ ए है वो क्या हो जाएगा आपका कर्ण। तो आप देख पा रहे हो जो ओ एम है वो क्या है आपका वाई है, और कर्ण की अगर बात करेंगे तो यहां पर जो है अधिकतम विस्थापन, मतलब कि ए जो है अधिकतम विस्थापन ए से यहां पर प्रदर्शित किया जा रहा है। ठीक है, यहां पर जो है, यहां पर ये जो y बटे ए है ये आपको क्या मिल रहा है, यहां पर साइन थीटा बराबर y बटे ए मिल रहा है आपको। ठीक है, अब अगर हम पक्षांतर करेंगे a को इधर तो ये हो जाएगा y बराबर y बराबर a साइन थीटा। अब थीटा की जगह हम रख सकते हैं क्या, ओमेगा t भी रख सकते हैं। तो यहां से आपका समीकरण हो जाएगा a साइन ए साइन ओमेगा टी। क्या हो गया आपका समीकरण? ए साइन ओमेगा टी, ठीक है। तो ये समीकरण हो गया आपका क्या? विस्थापन का समीकरण हो गया। क्या हो गया? विस्थापन का समीकरण हो गया। अब इसके पहले हम लोगों ने जो है कला कोण के बारे में भी पढ़ा था। तो अगर यहाँ पर जैसे इसके लिए अगर हमको विस्थापन समीकरण लिखना है, इसके लिए अगर हमको विस्थापन समीकरण का इस्तेमाल करना है तो क्या करेंगे, यहाँ पर y बराबर, जैसे कि यहाँ पर अधिकतम आयाम क्या है, यहाँ पर अधिकतम आयाम जो है a है, तो y बराबर a sine omega t plus phi, ठीक है। और जैसे इसके लिए अगर हमको विस्थापन समीकरण लिखना है तो y बराबर a sine omega t minus phi, इस तरीके से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर विस्थापन समीकरण लिखेंगे अलग अलग कला कोण के लिए, ठीक है। तो विस्थापन समीकरण हम लोगों ने समझ लिया, इसका ग्राफ भी हमने देख लिया। अब वेग समीकरण की जब हम बात करेंगे तो बेटा यहाँ पर वेग समीकरण के लिए हम जो है देखेंगे कि जो यहाँ पर वेग है, बिल्कुल ये एक समान वृत्तीय गति में आप लोगों को वेग के बारे में पता है कि हर बिंदु पर वेग जो है अपनी दिशा में क्या करती है, परिवर्तन करती है। और पर्टिकुलर अगर इस बिंदु तक अधिकतम आयाम पर पहुंच रही है, जिसके लिए अभी हम लोगों ने क्या निकाला, जिसके लिए अभी हम लोगों ने यहाँ पर विस्थापन समीकरण निकाला है, ठीक है। अब इसी बिंदु पर अगर हम वेग की बात करें तो इसी बिंदु पर इस वेग की जो दिशा है वो इस तरीके से इस दिशा पर इसकी स्पर्शज्या की दिशा में होगी। यस और नो? यहाँ पर ए बिंदु पर स्पर्शज्या की दिशा में, ए बिंदु पर स्पर्शज्या की दिशा में आपको क्या दिखाया जा रहा है, रेखीय वेग की दिशा दिखाई जा रही है, ठीक है। अब ये जो रेखीय वेग की दिशा है ये इस तरीके से जो है आ, क्या कहना चाहिए, दो समतल के बीच में है, तो इसको हम क्या करेंगे, इसके सदिक सदिश घटक में डिवाइड करेंगे इसको। जब हम इसको सदिश घटक में डिवाइड करेंगे तो आपको कोण चाहिए, जो पता है आपको यहां पर का कोण ओमेगा टी, ठीक है। अब जब आपको पता है यहां का कोण ओमेगा टी, तो यहां से आपका इस बिंदु का कोण भी हम लोगों ने देखा था ओमेगा टी, ठीक है। तो ज्यामिति के अनुसार इस बिंदु का जो यहां पर इस इस हिस्से का जो कोण है वो भी क्या हो जाएगा, ओमेगा टी। अब कोण मिल गया तो हमको सदिश घटक में डिवाइड करना आसान है, कोई मुश्किल की बात ही नहीं है, ठीक है। ये हो गया v cos omega t और v sin omega t, इस तरीके से। तो जब हम यहां पर सरल आवर्त गति के लिए वेग समीकरण का व्यंजक निकालेंगे तो हम इसके जो है लंबवत, लंबवत यहां पर लंब पाद शब्द का इस्तेमाल किया जाता है, जो हम लोगों ने यहां पर ग्राफ बनाया, ये सारी चीजें जो हम लोगों ने देखी थी, तो यहां पर लंब पाद शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसलिए जब हम यहां पर वेग का समीकरण निकालते हैं तो हम यहां पर इसके लंबवत घटक को जो देखेंगे v cos omega t, यहां पर ये जो v cos omega t है इसी का इस्तेमाल करते हुए हम यहां पर समीकरण निकालेंगे और लिखेंगे। यहां पर v cos omega t को रिप्रेजेंट करने के लिए हम लोगों ने एक वेग को दर्शाने के लिए u consider कर लिया, तो ये हो जाएगा v cos omega t।
क्या हो जाएगा, v cos omega t। अब यहाँ पर ये v क्या है, रेखीय वेग। क्या है v, रेखीय वेग। तो क्योंकि हम लोगों को कोणीय वेग और रेखीय वेग के बीच का संबंध पता है v बटे r, लेकिन यहाँ पर जो है हम अधिकतम आयाम a जो ले रहे हैं, क्या ले रहे हैं, अधिकतम आयाम a जो ले रहे हैं यहाँ पर, इसको हम वृत्त की त्रिज्या यहाँ पर कंसीडर करेंगे, क्योंकि यहाँ पर त्रिज्या r से नहीं a से रिप्रेजेंट करा जा रहा है, अधिकतम आयाम a से रिप्रेजेंट किया जा रहा है, ठीक है। आ, इस वजह से इस वजह से यहां पर जब हम रिलेशन लिखेंगे तो ये रिलेशन क्या हो जाएगा, यहां पर है ना, यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर ओमेगा बराबर हो जाएगा v बटे ए हो जाएगा, और यहां से हम v बराबर लिख सकते हैं ओमेगा ए, ठीक है। अब ये ओमेगा ए रख सकते हैं हम यहां पर, तो ये हो जाएगा क्या, u बराबर u बराबर omega A cos omega t हम यहां पर लिख लेंगे, ठीक। अब cos omega t ये जो हम लोगों ने लिखा है बेटा, ये जो है आपका विस्थापन समीकरण का एक इक्वेशन यहां पर विस्थापन समीकरण का मिल गया, ठीक है। अब हम लोग थोड़ा सा जो है यहां पर देखेंगे त्रिकोणमिति के अनुसार आपके पास cos square omega t plus sine square omega t बराबर क्या होता है, वन, ठीक है। यहां से अगर हमको cos omega t लिखना है तो cos omega t बराबर हम लिख सकते हैं वर्गमूल एक माइनस साइन का वर्ग ओमेगा t हम आराम से लिख सकते हैं। अब यही चीज यहां पर हमको समीकरण में जब लिखना होगा तो ये हो जाएगा u बराबर ओमेगा a और ये हो जाएगा वर्गमूल वन माइनस साइन का वर्ग ओमेगा t, ठीक है, हो जाएगा। अब देखो साइन के रूप में निकल गया, लेकिन यहां पर हमको साइन ओमेगा टी के बारे में भी यहां पर पहले से पता है, साइन थीटा और कुछ नहीं बल्कि क्या है, साइन ओमेगा टी ही है। तो साइन ओमेगा टी के बारे में हमको रिलेशन पता है क्या, y बटे ए, y बटे ए पता है। बस बिल्कुल यही चीज हम लोग यहां पर लिखेंगे, यही चीज हम लोग यहां पर लिखेंगे। ये देखो इसकी जगह पर, तो ये क्या हो जाएगा, u बराबर ओमेगा ए वर्गमूल एक ऋण क्या हो जाएगा, ये y बटे a का पूरे का वर्ग हो जाएगा। अब इस समी के समीकरण के साथ हम आगे बढ़ते हुए यहां पर लिखेंगे u बराबर ओमेगा ए वर्गमूल एक माइनस y बटे ए का वर्ग, ठीक है बेटा। इतना क्लियर है सभी को? कमेंट में नीचे लिख करके जरूर बताना है, क्योंकि यहां पर डेरिवेशन हो सकता है कि आपको लगे कि कठिन है, पर बिल्कुल भी कठिन नहीं है। एक बार दो बार लिख के प्रैक्टिस करोगे तो सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। One shot में पूरा पूरा डेरिवेशन करके आपको कोई नहीं बताएगा, आपको मैं हर एक चीज पूरा बता रही हूं, बहुत ही कम समय में बिल्कुल फ्लो में बता रही हूं, तो ध्यानपूर्वक आपको सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई में ध्यान देना है। अगर हम इसको आगे सॉल्व करते हैं बेटा, अगर हम इसको आगे सॉल्व करते हैं तो नीचे में क्या हो जाता है, ए का वर्ग और ए का वर्ग और वर्गमूल एक दूसरे से कैंसिल आउट हो गए, यहां पर ए को कैंसिल आउट कर देगा और यहां पर आ जाएगा डब्ल्यू ए का वर्ग माइनस वाई का वर्ग। ये आपका जो है वेग का समीकरण दूसरे रूप में आ गया, दूसरे रूप में आ गया। पहले रूप में क्या आया था, तो पहले रूप में हमारे पास क्या आया था, यहां पर देख लेते हैं कि ओमेगा एक ए ओमेगा लिख सकते हैं या फिर A omega cos omega t, ठीक है। ये आपका पहले रूप में समीकरण आया था, ठीक। तो अब समीकरण तो हम लोगों ने निकाल लिया, पर हम अब देखो विस्थापन का ग्राफीय निरूपण सरल आवर्त गति का तो हमने देखा ही, लेकिन हमको यहाँ पर वेग का भी ग्राफीय निरूपण देखना है। अब वेग के समीकरण में हमारे पास क्या मिल रहा है, कॉस मिल रहा है। तो क्योंकि जब हम लोगों को यहाँ पर कॉस मिलता है तो कॉस में आप सभी को पता है कि कॉस जीरो डिग्री बराबर क्या होता है, वन। मतलब कि जब जीरो डिग्री से शुरुआत होती है तो वो अधिकतम विस्थापन से शुरू होता है, अधिकतम विस्थापन से शुरू हो रहा है। हमारे पास समीकरण है क्या, A omega cos omega t. यहां पर इसका विस्थापन अधिकतम क्या हो गया, ए ओमेगा। तो धनात्मक दिशा से प्लस ए ओमेगा अधिकतम विस्थापन, ऋणात्मक दिशा में माइनस ए ओमेगा अधिकतम विस्थापन करते हुए यहां पर कॉस फंक्शन के रूप में आपको वेग का समीकरण प्राप्त होता है। और बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं त्वरण के समीकरण की। तो जब हम त्वरण के समीकरण की यहां पर बात करेंगे, ठीक है, किसके समीकरण की बात करेंगे, जब हम यहां पर त्वरण के समीकरण की बात करेंगे तो आप यहां पर एक समान वृत्तीय गति में जैसे कि आप लोगों ने ओमेगा बराबर v बटे ए देखा था, वैसा ही यहां पर जो त्वरण होगा वो कौन सा त्वरण होगा, एक समान वृत्तीय गति में अभिकेंद्रीय त्वरण। और अभिकेंद्रीय त्वरण को जब हमको रिप्रेजेंट करना होता है तो v का वर्ग बटे r करते हैं। क्या करते हैं, v का वर्ग बटे r, लेकिन r की जगह हमको लिखना है a, क्योंकि यहां पर हम अधिकतम आयाम a को जो है एक समान वृत्तीय गति में त्रिज्या के रूप में ले रहे हैं। ये a आपको पता है ना, तो बिल्कुल इसी तरीके से, ठीक है। तो जैसे हम लोगों ने यहां पर देखा था कि जो वेग की दिशा थी, कैसी थी, जो वेग की दिशा थी इस तरीके से इस बिंदु के स्पर्शज्या की दिशा में थी, ठीक है। लेकिन जो त्वरण की दिशा होती है, पहली बात त्वरण की दिशा जो है वेग के अभिलंबवत नब्बे डिग्री के कोण पर होती है, और दूसरी बात एक समान वृत्तीय गति में हमको पता है कि केंद्र की ओर होती है। किधर होती है, केंद्र की ओर। तो ये ए बिंदु बस मैं यहां पर ले रही हूं, ये ए बिंदु से किधर है, ए बिंदु से ये केंद्र की तरफ इस प्रकार से है, ए बिंदु से केंद्र की तरफ इस प्रकार से है, ठीक है। तो अब हमको ये जो अब हमारा अभिकेंद्रीय त्वरण है यहाँ पर, जो सरल आवर्त गति में अभिकेंद्रीय त्वरण को अल्फा के रूप में रिप्रेजेंट करेंगे, क्योंकि ऑलरेडी हम आयाम को ए से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो डिफरेंशिएट क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पर अल्फा से रिप्रेजेंट करते जाएंगे। और यहाँ पर जो है हम इसको दो घटकों में जब डिवाइड करेंगे तो दो घटकों में डिवाइड करने के लिए ये कोण हमको पता है ओमेगा टी, एक आंतर कोण से यहाँ पर ये वाला कोण क्या हो जाएगा, ये वाला कोण जो है ओमेगा टी हो जाएगा। अब त्वरण को डिवाइड करेंगे तो ये वाला हिस्सा अल्फा कॉस ओमेगा टी और ये वाला हिस्सा अल्फा साइन ओमेगा टी। अब फिर से हम लोगों को क्या करना है, क्योंकि हम लंब पाद शब्द का इस्तेमाल करते हैं तो लंबवत जो यहां पर घटक है उनको लेते हुए, लंबवत जो घटक है उसको कंसिडर करते हुए यहां पर अल्फा हम क्या करेंगे, यहां पर आ, जो है आप यहां पर क्या करोगे, सॉरी ये अल्फा को, हाँ ठीक है बिल्कुल रिप्रेजेंट किया, ठीक है। अब यहां पर अल्फा बराबर, अल्फा बराबर आपको क्या करना है, यहां पर अल्फा की जगह हमको एक्चुअल में इसको हम थोड़ा करेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। यहां पर अल्फा ना लिखते हुए हमको जो है क्या लिखना है बेटा, यहां पर अल्फा ना लिखते हुए हमको लिखना है वी का वर्ग ए, ठीक है। यहां पर भी v का वर्ग a और यहां पर भी v का वर्ग a, ठीक है, क्योंकि अल्फा त्वरण को हम यहां पर डिनोट कर रहे हैं ना, तो ये जो है इसका आ, ये आई v का वर्ग a यहां पर आ जाएगा और ये साइन ओमेगा टी लंबवत, लंबवत जो घटक है उसको लेते हुए हमने जो है यहां पर त्वरण का समीकरण लिखा। लेकिन क्योंकि ये ऋणात्मक दिशा में है, आप देख पा रहे हो किधर है, ऋणात्मक दिशा में है, इस वजह से हम क्या करेंगे यहां पर माइनस चिन्ह का इस्तेमाल करेंगे। देखो इसके पहले जो हम लोगों ने वेग का लिया था, ठीक है, तो ये वाला घटक लिया था, बिल्कुल हमने ये वाला घटक लिया था u से रिप्रेजेंट करते हुए v cos omega t। अब ये धनात्मक दिशा में था तो कोई भी ऋण वगैरह नहीं लिया, लेकिन अभी हमको यहां पर क्या करना है, ऋणात्मक चिन्ह हमको लेना पड़ेगा। अगेन साइन ओमेगा टी के जगह पे क्या हो जाएगा आपका, साइन ओमेगा टी के जगह पे आप लिख सकते हो y बटे a, क्या लिख सकते हो, y बटे आप a लिख सकते हैं, ठीक है, और y बटे a आपने लिख दिया। अब इसके अलावा और क्या कर सकते हैं, तो यहां पर आपका क्या हो जाएगा, माइनस v का वर्ग और ये y बटे जो a है, है ना, अब ये y बटे जो a है इसको हम आगे कैसे सॉल्व कर सकते हैं, आगे कैसे सॉल्व कर सकते हैं, यहाँ पे तो आपने माइनस we का वर्ग a लिख दिया और y बटे a आप लोगों ने किसके जगह में लिख दिया, साइन ओमेगा टी के जगह में लिख दिया, ठीक है, किसके जगह में लिख दिया, साइन ओमेगा टी के जगह में लिख दिया, ठीक है। तो इसके बाद नेक्स्ट क्या कर सकते हैं, कोई कमेंट में लिखकर बता सकता है क्या, यस और नो, यस और नो कोई बता सकता है क्या? कोई बात नहीं, मैं आपको बता देती हूँ। ये हो जाएगा v का वर्ग बटे a का वर्ग और ये हो जाएगा क्या, y, ये आ गया आपका क्या, त्वरण, ठीक। अब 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 यहां पर देखो क्या लिखा है आपने, ओमेगा बराबर v बटे a, रेखीय वेग और कोणीय वेग के बीच का रिलेशन, ठीक है। यहां पर जो v का वर्ग और a का वर्ग है इसके जगह में आप क्या लिख सकते हो, ओमेगा का वर्ग, क्या लिख सकते हो, ओमेगा का वर्ग। और यहां पर आपका जो त्वरण का समीकरण आप लोगों को मिला है माइनस ओमेगा का वर्ग और y, ये आपका क्या हो गया, सरल आवर्त गति में त्वरण का समीकरण हो गया, ठीक है। अब इस त्वरण के समीकरण में, इस त्वरण के समीकरण में हम लोगों को क्या मिला, अल्फा बराबर माइनस ओमेगा का वर्ग ए वाई, ठीक है, हाँ ये समीकरण हमको मिला। आ, इसके पहले हम लोगों ने अल्फा बराबर माइनस we का वर्ग ए साइन ओमेगा टी हम लोगों को क्या मिला था, शुरुआत में मिला था। अब साइन ओमेगा टी से हमको जो है ये तो क्लियर है कि यहाँ पर जो है साइन फंक्शन बनेगा जब हम इसका ग्राफीय निरूपण करेंगे आवर्तकाल के साथ, ठीक है, और एक्स और वाई अक्ष में जब हम ग्राफीय निरूपण करेंगे। लेकिन क्योंकि यहाँ पर माइनस का चिन्ह है, क्या है यहाँ पर, माइनस का चिन्ह है, ठीक है, तो ये जो माइनस का चिन्ह है, ये जो माइनस का चिन्ह है आपका यहाँ पर क्या दर्शाएगा, ये माइनस का चिन्ह दर्शाता है कि यहाँ पर जो है आपका जो साइन फंक्शन बनेगा वो विपरीत दिशा से बनता जाएगा, ठीक है, ऋणात्मक अक्ष से, ठीक है, किधर से बनेगा, ऋणात्मक अक्ष से, इस प्रकार से बनेगा। अब यहाँ पर जो आयाम है, यहाँ पर जो आयाम है, अगर आप y इक्वल्स टू क्या रखोगे, a रखोगे, अधिकतम विस्थापन, है ना। ये आयाम में हम लोगों ने माइनस ओमेगा स्क्वायर ए क्यों लिखा है, तो क्योंकि हम लोगों ने क्या लिखा है यहाँ पर विस्थापन की जगह पे अगर हम क्या लेंगे, y बराबर, देखो ध्यान से, यहाँ पे अगर क्या लेंगे, y बराबर अगर a लेंगे तो हमारा ये जो त्वरण होगा अधिकतम विस्थापन के साथ ओमेगा स्क्वायर a हो जाएगा, ठीक है। तो इधर जब शुरुआत होगी तो माइनस ओमेगा स्क्वायर ए अधिकतम विस्थापन ये होगा, और जब वापस से ये दूसरी चरम स्थिति की तरफ जाएगा तो यहाँ पर प्लस ओमेगा स्क्वायर ए वापस से फिर माध्य स्थिति पर आकर एक आवर्तकाल पूरा करेगा, और इस तरीके से हम क्या करेंगे, त्वरण को जो है ग्राफीय रूप में निरूपित करेंगे। अब ये व्यंजक समीकरण आपको परीक्षा में पूछे जाते हैं। अब यहां पर भी सेम आपको क्या करना है, आवृत्ति और आवर्तकाल के बीच का क्या करना है, आपको व्यंजक स्थापित करना है। अब यहां पर जो व्यंजक स्थापित करेंगे, ये इसकी शुरुआत कहां से होगी, तो बिल्कुल जो त्वरण का समीकरण आप लोगों ने ज्ञात किया है, इस त्वरण के समीकरण से जो है आपकी यहां पर शुरुआत होगी, ठीक है। अब इस त्वरण के समीकरण से क्या हो रहा है, यहां पर अगर ऋणात्मक चिन्ह को, क्योंकि यहां पर केवल और केवल परिमाण की बात होगी, जब यहां पर हम संबंध की बात कर रहे हैं तो ओमेगा स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, ओमेगा स्क्वायर। अब हम यहां पर क्या कर रहे हैं, त्वरण बटे विस्थापन, ठीक है। यहां से आपको ओमेगा बराबर क्या मिल जाएगा, वर्गमूल, वर्गमूल ये अल्फा बटे वाई, इसका मतलब आपका मिल जाएगा वर्गमूल त्वरण बटे विस्थापन, ठीक है, ये आपको मिल गया, ठीक है। अब जब हम आवर्तकाल की बात करेंगे, किसकी बात करेंगे, जब हम आवर्तकाल की बात करेंगे तो आपको पता है दो पाई बटे ओमेगा आवर्तकाल होता है। अब ओमेगा हम लोगों ने यहां पर ज्ञात कर लिया है, किसके लिए, ओमेगा हम लोगों ने ज्ञात कर लिया है सरल आवर्त गति के लिए, ठीक है। तो सरल आवर्त गति के लिए जब आपने ओमेगा निकाल लिया, आपको रखनी है इसकी वैल्यू दो पाई बटे ओमेगा की वैल्यू रखेंगे आप, वर्गमूल, वर्गमूल क्या रखेंगे आप, अल्फा बटे वाई, ठीक है, अल्फा बटे वाई। अब इसको करेक्ट करते हुए आप लिखेंगे दो पाई वर्गमूल वाई बटे अल्फा, तो ये क्या हो गया आपका आवर्तकाल का समीकरण। यहां पर आप आवर्तकाल बराबर ये भी लिख सकते हैं दो पाई, दो पाई विस्थापन, विस्थापन बटे त्वरण। ये काफी इंपॉर्टेंट सूत्र है, ये सारे सूत्र आगे आपको बार बार इस्तेमाल होने हैं, ठीक है। अब जब हम इनका रिलेशन देखते हैं किसके साथ, आवृत्ति के साथ जब हम इनका रिलेशन देखते हैं, ठीक है, तो ये आवृत्ति के साथ जब रिलेशन होता है, ठीक है, ये क्या हो गया आपका आवृत्ति के साथ का रिलेशन। अब ये सेम फॉर्मूला आपको लिख देना है नीचे, दो पाई बटे जो है यहां पर मैं लिख रही हूं क्या, विस्थापन बटे त्वरण, इस तरीके से, ठीक है। अब इसको आपको अब जब लिखना होगा आवृत्ति के समीकरण के रूप में तो एक बटे दो पाई, अब ये हो जाएगा आपका क्या, त्वरण बटे विस्थापन, ठीक है। तो काफी कंफ्यूजन होगा, अगर आप कॉन्सेप्ट क्लियर रखेंगे तो कंफ्यूजन नहीं होगा, क्योंकि ये फॉर्मूलाज जो है आगे भी जगह जगह आपको इस्तेमाल किए जाएंगे। तो ये समीकरण आपको क्या करना है, इस्तेमाल करना है। ये पढ़ने के बाद हमको अब पढ़ना है सरल आवर्त गति के बल के नियम के बारे में हम लोगों को पढ़ना है, ठीक है। तो जब हम किसी भी वस्तु पर क्या आरोपित करते हैं, मतलब मान लो कि किसी भी वस्तु में त्वरण लगता है, तो न्यूटन की गति के द्वितीय नियम के अनुसार हम लोगों को वहां पर क्या प्राप्त होता है, बाह्य बल प्राप्त होता है, जो कि द्रव्यमान और त्वरण का गुणनफल होता है। यहाँ पर त्वरण को हम अल्फा से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अल्फा। और यहाँ पर अल्फा बराबर हम लोगों ने क्या निकाला है, माइनस ओमेगा स्क्वायर वाई हम लोगों ने ज्ञात किया हुआ है। अब क्योंकि हमने माइनस ओमेगा स्क्वायर बटे माइनस ओमेगा स्क्वायर वाई हमने ऑलरेडी ज्ञात किया हुआ है, तो यहां से यहां से हमारा ये जो बल का समीकरण है वो क्या हो जाएगा, minus m omega square y, क्या हो जाएगा, minus m omega square y, ठीक। अब अब हम लोगों को जो है आ, ये भी पता है एम अल्फा, ठीक है, ये समीकरण नंबर एक, ये समीकरण नंबर दो, ठीक। अब हम समीकरण एक, समीकरण एक व दो से, ठीक है, समीकरण नंबर एक और दो से क्या हो जाएगा आपका, एम अल्फा बराबर क्या हो जाएगा, minus minus m omega square y, ठीक है, हुआ ये। अब यहां से क्या हो गया आपका, यहां से क्या हो गया, इसके आगे आपका जो है आ, आप इसको जो है आ, ये तो हो गया आपका यहां से अल्फा बराबर माइनस ओमेगा स्क्वायर वाई, ये तो हमने वैल्यू ही ऑलरेडी रखी हुई थी। लेकिन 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 एक चीज और, हम प्रत्यानयन बल के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है, किसके बारे में पढ़ते हैं, प्रत्यानयन बल के बारे में पढ़ते हैं। तो हमको वैसे यहाँ पर इस चीज की जरूरत तो नहीं है, इस चीज की जरूरत तो नहीं है, बल्कि हम एक और समीकरण यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। एक और समीकरण देखते हुए जो हम लोगों ने विस्थापन के साथ रिलेशन देखा था, क्या रिलेशन देखा था हमने, विस्थापन के साथ जो है समानुपाती होता है किसके, विस्थापन के, इस तरीके से। जब यहाँ पर हम इस समानुपाती चिन्ह को हटाते हैं तो ये होता है माइनस के एक्स, ठीक है, माइनस के एक्स। तो आ, इसको आप जो है समीकरण नंबर एक नाम दीजिए, यहां पर इसको आप दीजिए नाम समीकरण नंबर एक, और ये वाला जो समीकरण है इसको आप समीकरण नंबर दो नाम दीजिए, ठीक है। अब यहां पर समीकरण एक और दो की जब आप तुलना करेंगे तो यहां पर क्या हो जाएगा, समीकरण एक व दो से क्या हो जाएगा, एक तरफ हो जाएगा आपका माइनस के एक्स, एक तरफ हो जाएगा माइनस ओमेगा स्क्वायर वाई। हाँ, यहां पर विस्थापन को हमने y से रिप्रेजेंट किया है, तो प्लीज आप यहां पर करेक्ट कर लेना, जो गलती से x लिख गया था वो y है, है ना। यहां पर भी हम करेक्ट कर लेंगे क्योंकि हम यहां पर सरल आवर्त गति में विस्थापन को y से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अब जब हम इन दोनों इक्वेशंस को रिलेट करेंगे, ठीक है, इन दोनों इक्वेशंस को जब हम क्या करेंगे, रिलेट करेंगे, तो आप देख पा रहे हो कि यहां पर जो k है, k बराबर आपको क्या मिल रहा है, k बराबर m ओमेगा का वर्ग मिल रहा है। अब इसके अनुसार जब हम यहाँ पर ओमेगा बराबर लिखना चाहेंगे तो ये हमको मिल जाएगा क्या, k बटे m और इस पूरे का वर्गमूल। इस तरीके से हम लोगों को यहाँ पर ओमेगा मिल जाएगा, ठीक है। अब ये ओमेगा की वैल्यू जो हम लोगों को यहाँ पर प्राप्त हुई है, ठीक है, ये बल के नियम से हम लोगों को ओमेगा की वैल्यू प्राप्त हुई है, जिसका इस्तेमाल आगे चल के हम, जिसका इस्तेमाल आगे चल के हम जो टी का समीकरण लिखते हैं दो पाई बटे ओमेगा, वहां पर इस ओमेगा की वैल्यू को रख के कर सकते हैं। और जो आवृत्ति का इक्वेशन लिखेंगे वहां पर भी आवृत्ति के इक्वेशन में हम आवर्तकाल का इस्तेमाल करते हैं, वहां पर भी हम क्या करेंगे, इस ओमेगा की वैल्यू रख के जो है समीकरण याद कर सकते हैं। तो आवर्त गति के लिए जो बल का नियम है, बल के नियम से हम लोगों को ओमेगा के साथ जो है बल नियतांक का रिलेशन इस तरीके से प्राप्त होता है। और बल का रिलेशन जब हम लोगों को प्राप्त होता है तो आप सभी को पता है कि सरल आवर्त गति में अगर बल लग रहा है तो उस बल को लगाने के लिए क्या किया जा रहा है, कार्य किया जा रहा है, और कार्य करने की क्षमता ही क्या कहलाती है, ऊर्जा कहलाती है। और यहां पर जब हम ऊर्जा की बात करेंगे सरल आवर्त गति में, तो ये ऊर्जा जो होगी यांत्रिक ऊर्जा होगी। तो इसमें दो प्रकार की ऊर्जाएं होंगी, एक ऊर्जा जो होगी वो क्या कहलाती है, यांत्रिक ऊर्जा में स्थितिज ऊर्जा, यांत्रिक ऊर्जा होगी, और इसमें जो एक प्रकार की ऊर्जा है वह कहलाती है स्थितिज ऊर्जा। और दूसरी ऊर्जा का प्रकार आप लोगों को भी पता है वो कौन सी ऊर्जा है, तो वो है गतिज ऊर्जा। लेकिन यहां पर आपको सोचना यह है कि जो हम सरल आवर्त गति पढ़ रहे हैं तो यहां पर सरल आवर्त गति में किस प्रकार से आपकी गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा कार्य करेगी। तो आप यहां पर देख सकते हैं, जैसे कि अगर हम किसी स्प्रिंग या फिर सरल लोलक का हम यहां पर एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है, तो जब ये क्या करता है, बिल्कुल अपनी माध्य स्थिति के इधर और उधर क्या करता है, गति कर रहा होता है, ठीक है। तो जब यहाँ पर होता क्या है कि यहाँ पर जो है चरम स्थिति पर ले जाने के बाद उसको वापस से इस माध्य स्थिति में लाने के लिए प्रत्यानयन बल कार्य करता है। और बल के बारे में अभी अभी हम लोगों ने पढ़ा है, क्या सूत्र पढ़ा है बल के बारे में हम लोगों ने, माइनस एम ओमेगा का वर्ग और वाई का वर्ग, ठीक है। तो यहाँ पे प्रत्यानयन बल जब कार्य करेगा तो चरम स्थिति पर पहुंचने के बाद जो है ये इसको माध्य स्थिति पर लाने के लिए कार्य करेगा। लेकिन जब ये माध्य स्थिति पर होगा तो माध्य स्थिति पर इस पोजीशन पर यहाँ पर जो प्रत्यानयन बल है वो क्या होगा, शून्य होगा। माध्य स्थिति पर जो प्रत्यानयन बल है, कौन सा बल, प्रत्यानयन बल जो है वो क्या होगा, शून्य होगा, क्योंकि माध्य स्थिति पर ही लाने का वो प्रयास कर रहा है, वो माध्य स्थिति पर पहुंच चुका है। तो यहाँ पर पहुंचने के बाद बल का मान शून्य होगा, लेकिन गति के जड़त्व के कारण वो दूसरी तरफ चला जाता है। लेकिन यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि जब ये चरम स्थिति पर पहुंच रहा है या फिर जब ये माध्य स्थिति पर पहुंच रहा है, ठीक है, तो यहां पर इस पोजीशन पर थोड़ी देर के लिए स्थितिज ऊर्जा कार्य करेगी और जैसे ही यहाँ पर गति हो रही है तो गति हो रहे पोजीशन में यहाँ पर क्या होगा, गतिज ऊर्जा कार्य करेगी। तो इस तरीके से दो प्रकार की ऊर्जा कार्य कर रही है बल के कारण। दो प्रकार की ऊर्जा बल के कारण जो कार्य कर रही है इसको हम एक एक करके यहाँ पर ज्ञात करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं स्थितिज ऊर्जा के बारे में। तो स्थितिज ऊर्जा में क्या हो रहा है कि स्थितिज ऊर्जा चरम स्थिति और माध्य स्थिति पर थोड़ी देर के लिए लग रही है, ठीक है। तो जब यहां पर कोई भी पेंडुलम या फिर सरल लोलक की हम बात कर रहे हैं और वो जब चरम स्थिति पर पहुंच रहा है, राइट, जब वो चरम स्थिति पर पहुंच रहा है तो वहां पर जो बल कार्य कर रहा है, इसका सूत्र मैंने अभी अभी आप लोगों को बताया, ठीक है। और वापस से वो जब माध्य स्थिति पर पहुंच रहा है तो वहां पर प्रत्यानयन बल कितना है, शून्य है, ठीक है। अब अगर हम लोगों को स्थितिज ऊर्जा के लिए ऊर्जा या फिर कार्य कैलकुलेट करना है तो मतलब स्थितिज ऊर्जा जो हम कैलकुलेट करेंगे, स्थितिज ऊर्जा को हम यहाँ पर यू से प्रदर्शित करेंगे और इसके कैलकुलेशन के लिए हम कार्य का कैलकुलेशन करेंगे और कार्य कैलकुलेट के लिए, कार्य कैलकुलेट करने के लिए हम लोगों को क्या चाहिए होगा, बल गुणा विस्थापन चाहिए होगा। क्या चाहिए होगा हम लोगों को, बल गुणा विस्थापन चाहिए होगा, ठीक है। अब यहां पर बल क्या होगा, कुल बल क्या होगा, नेट बल क्या होगा। तो बेटा नेट बल जो है, नेट बल मतलब नेट बल निकालने के लिए यहां पर हम लोगों को माध्य बल निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो माध्य बल अगर हम निकालेंगे तो माध्य बल क्या हो जाएगा, क्योंकि देखो माध्य स्थिति में पहुंचने पर प्रत्यानयन बल शून्य है, चरम स्थिति पर प्रत्यानयन बल का मान ये है, ठीक है। तो हमको जब इसका माध्य निकालना होगा तो हमको इसका औसत ज्ञात करना होगा। तो औसत अगर ज्ञात करेंगे तो इस प्रकार से हम इसको ज्ञात कर सकते हैं औसत को, ठीक है। ये हो गया आपका क्या, माध्य बल, ठीक है। क्या हो गया ये माध्य बल, क्या आ जाएगा एक बटे दो एम ओमेगा का वर्ग और वाई का वर्ग, ये आपका माध्य बल आ जाएगा। अब अगर हमारे पास यहाँ पर माध्य बल हमको प्राप्त हो चुका है, ठीक है, तो यहाँ पर जो है कार्य निकालना कोई भी मुश्किल बात नहीं है, आसानी से आप निकाल सकते हो। आपको खुद भी ये करके देखना है एक बार क्या हो जाएगा, कार्य बराबर फिर बल गुणा विस्थापन के जगह में हम यहाँ पर बल का मान रख देंगे एक बटे दो एम ओमेगा का वर्ग और वाई।
सॉरी, हाँ, ये m ओमेगा का वर्ग y, यहाँ पर ये करेक्ट कर लो भाई, हमने बल जो है वर्ग नहीं निकाला है, अभी आएगा वर्ग, अभी आएगा वर्ग, ठीक है, अभी आएगा वर्ग। कैसे आएगा, तो जब हम यहाँ पर विस्थापन y जो है कैलकुलेट करेंगे, ठीक है, इसके पहले वाली स्लाइड में भी आप जो है यहाँ पर करेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि बल हमने कैलकुलेट किया था ओनली y, वर्ग तो अभी लगेगा जब हम यहाँ पर ऊर्जा कैलकुलेट करेंगे, ठीक है, तो प्लीज करेक्ट that. एंड यहाँ पर अगेन अब क्या हो जाएगा, कार्य बराबर एक बटे दो एम ओमेगा का वर्ग और y का वर्ग, ठीक है, ये जो कार्य है यही कार्य जो है किसके बराबर है, स्थितिज ऊर्जा के बराबर है। तो यहां से आपको स्थितिज ऊर्जा का व्यंजक प्राप्त होता है, ये आपका क्या हो गया, स्थितिज ऊर्जा का सूत्र हो गया सरल आवर्त गति के लिए। क्या हो गया, सरल आवर्त गति के लिए स्थितिज ऊर्जा का सूत्र हो गया। अब ये जो स्थितिज ऊर्जा का सूत्र हमें प्राप्त हुआ है, ठीक है, इसके दो कंडीशंस होंगे, इसके दो कंडीशंस होंगे, तो आप ये खुद करके देख सकते हैं। Y बराबर शून्य के लिए एक बार आपको यहाँ पर रखना है, तो y बराबर शून्य के लिए आपकी स्थितिज ऊर्जा का मान क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। और अगर हम y बराबर, y के जगह में अगर हम क्या रख देंगे, y बराबर अगर हम a रख देंगे, तो यहां पर आपकी जो स्थिति, <coughs> ओके सॉरी बेटा, तो यहां पर जो आपका स्थितिज ऊर्जा का मान है ये क्या हो जाएगा, एक बटे दो एम ओमेगा का वर्ग और ए का वर्ग, ठीक है। अब ये जो है अधिकतम ऊर्जा होगी, ठीक है, अधिकतम ऊर्जा जब हम कुल यांत्रिक ऊर्जा ज्ञात करेंगे तो वहां पर आपको ये चीज और क्लैरिटी से समझ में आएगा। फिलहाल बढ़ते हैं आगे और गतिज ऊर्जा पर पहुंचते हैं, ठीक है। अब जब हम यहाँ पर गतिज ऊर्जा के व्यंजक की बात करते हैं तो सरल आवर्त गति के लिए हमको गतिज ऊर्जा निकालनी है, लेकिन उससे पहले गतिज ऊर्जा का जो सूत्र होता है वो हमको पता है क्या, एक बटे दो एम और वी का वर्ग, ठीक है। सरल आवर्त गति के लिए हमने वेग का समीकरण निकाला था। क्या समीकरण निकाला था हमने, सरल आवर्त गति के लिए वेग का जो समीकरण था वो हम लोगों को जो है इस तरह से प्राप्त हुआ था, ओमेगा वर्गमूल ए का वर्ग माइनस वाई का वर्ग, ठीक है। अब हमारे पास जो गतिज ऊर्जा है, गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला आपने देख लिया। यहां पर ये जो वी है इसमें आपको सरल आवर्त गति के वेग समीकरण को रखना है। तो जब आप वैल्यू रखेंगे तो यहां पर क्या हो जाएगा, सरल आवर्त गति के लिए जो गतिज ऊर्जा है वो हो जाएगी एक बटे दो एम, और यहां पर वेग के जगह में हम रखेंगे ओमेगा वर्गमूल ए का वर्ग माइनस वाई का वर्ग, हम वैल्यू रख देंगे। जब हम इसको सॉल्व करेंगे, ऊपर में वर्ग लगाना नहीं भूलना है, जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, फटाफट से कमेंट में लिखकर बताना है जल्दी से, क्या हो जाएगा सॉल्व करेंगे तो एक बटे एम और ये हो जाएगा ओमेगा का वर्ग और ये हो गया आपका वर्ग, ये वर्गमूल हट गया, ए का वर्ग माइनस वाई का वर्ग, ये आपका गतिज ऊर्जा का समीकरण प्राप्त हो गया। क्या प्राप्त हो गया आपको, गतिज ऊर्जा का समीकरण प्राप्त हो गया। अब गतिज ऊर्जा का समीकरण प्राप्त करने के बाद यहां पर आपको इसके लिए भी दो कंडीशंस लिखने हैं। एक बार अगर हम y बराबर जीरो रखते हैं तो y बराबर जीरो रखने पर यहां पर गतिज ऊर्जा कितनी आती है देख लेते हैं, एक बटे दो एम ओमेगा का वर्ग और यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए का वर्ग माइनस शून्य, ए का वर्ग माइनस शून्य मतलब कि यहाँ पर क्या आ गया, ए का वर्ग। इसके पहले जब हम लोगों ने y बराबर शून्य रखा था तो y बराबर शून्य के लिए हमारी स्थितिज ऊर्जा शून्य आई थी, ठीक है, शून्य आई थी, मतलब कि y बराबर शून्य के लिए जब स्थितिज ऊर्जा शून्य होगी तब गतिज ऊर्जा अधिकतम है। गतिज ऊर्जा क्या है, अधिकतम, ठीक है, अधिकतम। और जब हम यहां पर क्या करेंगे, y बराबर a अधिकतम आयाम रखेंगे, तो अधिकतम आयाम मतलब कि जब चरम स्थिति पर पहुंचती है तो वहां पर क्या होता है, जैसे कि मैंने आप लोगों को थ्योरेटिकली तो बता दिया था, चरम स्थिति पर पहुंचती है तो वहां पर क्या होता है, तो ये जो है a का वर्ग और माइनस ए का वर्ग यहां पर क्या हो जाएगा, फिर आपकी गतिज ऊर्जा जो है वो शून्य हो जाएगी। इसका मतलब जब चरम स्थिति पर पहुंच रहा है, अधिकतम आयाम पर जो है सरल आवर्त गति जब अधिकतम आयाम पर पहुंच रही है तो वहां पर गतिज ऊर्जा का मान शून्य होता है और इस पोजीशन में हमारी स्थितिज ऊर्जा हमको अधिकतम प्राप्त हो रही थी। क्या प्राप्त हो रही थी, इस पोजीशन में हमारी जो स्थितिज ऊर्जा है ये हम लोगों को अधिकतम प्राप्त हो रही थी, ठीक है। तो ये स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा का व्यंजक देखने के बाद हम लोगों को कुल ऊर्जा का व्यंजक देखना है। तो कुल ऊर्जा क्या होती है, कुल ऊर्जा जो है यांत्रिक ऊर्जा ही जो है यहाँ पर कुल ऊर्जा होगी इस सरल आवर्त गति में, जो कि किसके योग के बराबर होती है, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा के योग के बराबर रहती है, ठीक है। यहां पर हम गतिज ऊर्जा को के से प्रदर्शित करेंगे और स्थितिज ऊर्जा को यू से प्रदर्शित करेंगे, यांत्रिक ऊर्जा को ई से प्रदर्शित करेंगे, और ये जो है नियत होता है, ठीक है, इनका योग हमेशा क्या होता है, फिक्स होता है। अब ये कैसे होगा इसको भी हम प्रूफ करेंगे। कैसे करेंगे, हमने गतिज ऊर्जा का समीकरण ज्ञात किया है। क्या ज्ञात किया है, गतिज ऊर्जा का समीकरण एक बटे दो एम, ठीक है, एम ओमेगा का वर्ग, ए का वर्ग माइनस वाई का वर्ग, ये हमने गतिज ऊर्जा का समीकरण ज्ञात किया, ठीक। फिर यहां पर स्थितिज ऊर्जा का क्या ज्ञात किया हम लोगों ने, एक बटे दो एम ओमेगा का वर्ग और वाई का वर्ग। अब यहां पर ब्रैकेट ओपन करेंगे, समीकरण को आगे सॉल्व करेंगे, देखते हैं क्या प्राप्त होती है हमको कुल यांत्रिक ऊर्जा। क्या प्राप्त होगी, एक बटे दो एम ओमेगा का वर्ग ए का वर्ग माइनस एक बटे दो एम ओमेगा का वर्ग वाई का वर्ग प्लस एक बटे दो एम ओमेगा का वर्ग वाई का वर्ग, ठीक है। तो आप यहां पर देख पा रहे हो क्या हो रहा है, देखो क्या कैंसिल हो जाएगा, बताओ नेक्स्ट स्टेप क्या हो जाएगा आपका, ये और ये प्लस माइनस कैंसिल हो जाएगा। कुल ऊर्जा क्या आ जाएगी यहां पर, कुल ऊर्जा आ जाएगी एक बटे दो एम ओमेगा का वर्ग और ए का वर्ग, तो ये आपकी कुल ऊर्जा आ गई। अब एक चीज और, कुल ऊर्जा तो प्राप्त हो गई आपको, है ना। अब ये नियत है, ये कैसे देखेंगे हम, ये कैसे देखेंगे, तो वापस से मैं आपको बताती हूं कि जब हम गतिज ऊर्जा की बात कर रहे थे तो गतिज ऊर्जा के कंडीशन में जब हमने क्या रखा था, y बराबर हम लोगों ने जीरो रखा था, y बराबर जब हमने जीरो रखा था तो हमको गतिज ऊर्जा क्या, सॉरी स्थितिज ऊर्जा की बात कर रहे थे, स्थितिज ऊर्जा की बात कर रहे थे, तो स्थितिज ऊर्जा हमको क्या प्राप्त हुई थी, शून्य, क्योंकि ये हमारा स्थितिज ऊर्जा का सूत्र है, y के जगह हम शून्य रखेंगे तो हमको शून्य प्राप्त होगा। और अगर हम y बराबर a रखते हैं तो हमको यहाँ पर स्थितिज ऊर्जा क्या प्राप्त हो रही थी, एक बटे दो m ओमेगा का वर्ग और a का वर्ग, ये हमको जो है स्थितिज ऊर्जा प्राप्त हो रही है। और ये क्या है, अधिकतम स्थितिज ऊर्जा, ये न्यूनतम मिनिमम मैं लिखती हूं इसको, और यहां पर ये क्या है, मैक्सिमम, मतलब कि अधिकतम स्थितिज ऊर्जा। अधिकतम स्थितिज ऊर्जा के कंडीशन में आपकी गतिज ऊर्जा शून्य है, गतिज ऊर्जा शून्य होगी, इसका मतलब जो अधिकतम स्थितिज ऊर्जा आपकी यांत्रिक ऊर्जा के बराबर है, नियत हो गई, हो गई नियत। अब अगला देखते हैं, जब हम गतिज ऊर्जा की बात करते हैं तो गतिज ऊर्जा के लिए अगर हम क्या करते हैं, y बराबर हम शून्य रखते हैं, क्या होता है हमको प्राप्त गतिज ऊर्जा बराबर, गतिज ऊर्जा बराबर क्या प्राप्त होता है, एक बटे दो एम ओमेगा का वर्ग और हमको प्राप्त होता है ए का वर्ग, ठीक है। मतलब इस कंडीशन में, इस कंडीशन में हमको क्या प्राप्त हो रहा है, अधिकतम गतिज ऊर्जा। तो यहां पर जब, जब स्थितिज ऊर्जा आपकी न्यूनतम है तो हम लोगों को अधिकतम गतिज ऊर्जा प्राप्त हो रही है जो कि कुल ऊर्जा के बराबर है, ठीक है। अब यही चीज हम करके देखते हैं किसके लिए, जब हम यहाँ पर रखते हैं y बराबर a, तो y बराबर a के लिए जो गतिज ऊर्जा हमको प्राप्त होती है एक बटे दो, एक नहीं, एक बटे दो m ओमेगा का वर्ग, और यहाँ पर हमको शून्य प्राप्त होता है, मतलब कि गतिज ऊर्जा हमारी क्या हो जाती है, y बराबर a के लिए हमारी गतिज ऊर्जा शून्य हो जाती है। तो आप यहाँ पर देख रहे हो कि यहाँ पर मिनिमम यानी कि न्यूनतम हमको गतिज ऊर्जा कब प्राप्त हो रही है, जब स्थितिज ऊर्जा अधिकतम है। इस कंडीशन में हम लोगों को न्यूनतम, न्यूनतम यहाँ पर जो है गतिज ऊर्जा प्राप्त हो रही है। इसका मतलब जो है जब आ, मतलब आप देख पा रहे हैं m ओमेगा का वर्ग a का वर्ग एक बटे दो के साथ में यहाँ पर जो है ये परिमाण जो है आपका अधिकतम मान है किसका, कुल ऊर्जा का। अब इसके लिए हम ग्राफ भी देखेंगे तो ग्राफ को आप यहां पर कैसे समझ सकते हो, जैसे कि अभी अभी मैंने आप लोगों को बताया है कि क्या बताया कि भाई जब मेरे पास क्या होगा, यहां पर जब y बराबर शून्य है, ठीक है, यहां पर क्या है, जब y बराबर शून्य है तो y बराबर शून्य के लिए मेरे पास क्या है, स्थितिज ऊर्जा का मान अधिकतम है। किसका मान अधिकतम है, स्थितिज ऊर्जा का, सॉरी गतिज ऊर्जा का। यहां पर एक बार फिर से देख लेते हैं, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। जब y बराबर शून्य है तो स्थितिज ऊर्जा क्या है, शून्य, और गतिज ऊर्जा क्या है, अधिकतम। तो मतलब यहां पर जो है y बराबर शून्य जो है इस बिंदु पर होगा, ठीक है, ये y का मान है, y का मान बढ़ते जाएगा, तो y बराबर शून्य के लिए आपका क्या है, गतिज ऊर्जा अधिकतम। तो ये वाला पॉइंट जो है आपका गतिज ऊर्जा है, गतिज ऊर्जा अधिकतम, मैक्सिमम, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी, ठीक है, और यहां पर क्या है, मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है, स्थितिज ऊर्जा। और जब हम y बराबर a की बात करते हैं, ठीक है, मतलब कि अधिकतम आयाम की जब हम यहां पर बात करते हैं तो अधिकतम आयाम के केस में हम देखेंगे कि यहां पर इस बिंदु पर जो है y का आयाम क्या रहेगा, अधिकतम। इस बिंदु पर y का आयाम अधिकतम, और अधिकतम आयाम के कंडीशन में आपकी स्थिति आपकी क्या है, अधिकतम आयाम के कंडीशन में आपकी जो है स्थितिज ऊर्जा अधिकतम है, स्थितिज ऊर्जा अधिकतम है, और जो आपकी गतिज ऊर्जा है ये आप देख पा रहे हो, ये जो आपकी गतिज ऊर्जा है यहां पर पहुंच रही है, ये कहां पर है, न्यूनतम है, ठीक है, कहां पर है, न्यूनतम। तो ये स्थितिज ऊर्जा को ये रेड कलर की लाइन से मैं यहां पर दर्शा रही हूं, ठीक है, ये स्थितिज ऊर्जा हो गई, और यहां पर गतिज ऊर्जा जो है पर्पल पर्पल कलर की लाइन से आप यहां पर देख पा रहे हैं, ये देखो, ठीक है। तो ये जो पर्पल कलर की लाइन है ये क्या है आपकी गतिज ऊर्जा, और यहाँ पर ये जो रेड कलर की लाइन है ये है आपकी स्थितिज ऊर्जा। और आप जो है ये सिंपली ग्राफ जो है, अब इसके पहले ये जो कंडीशंस हम लोगों ने देखे, बिल्कुल इन कंडीशंस की मदद से ही बना सकते हो। y बराबर जीरो के लिए आपका क्या हो गया, y बराबर जीरो के लिए, y बराबर जीरो के लिए आपकी जो है आ, आपकी जो यहाँ पर आ, जब आयाम आपका शून्य है, ठीक है, तो यहाँ पर जो है आपकी y बराबर शून्य के लिए एक बार हम देख लेते हैं, आपकी हमारी जो गतिज ऊर्जा है, गतिज ऊर्जा वो हमारी अधिकतम है, मैक्सिमम है, और यहाँ पर जो स्थितिज ऊर्जा है वो क्या है हमारी मिनिमम, ठीक है। और y बराबर a के लिए हमारे पास क्या है, y बराबर अधिकतम आयाम पर हमारा पोटेंशियल एनर्जी है वो हमारा मैक्सिमम है, मतलब स्थितिज ऊर्जा, और गतिज ऊर्जा हमारी क्या है, मिनिमम, मतलब कि कम से कम है, ठीक है। इसके अनुसार ही ये ग्राफ जो है प्लॉट किया गया है। और इसके बाद हम ग्राफीय निरूपण के बाद ऊर्जा हमने देख ली, ऊर्जा के बाद हम यहाँ पर स्प्रिंग ब्लॉक के बारे में देखेंगे। तो अभी तक हम सरल आवर्त गति के बारे में हम समझे, अब सरल आवर्त गति में हम पर्टिकुलरली स्प्रिंग ब्लॉक का जो है यहाँ पर समझेंगे, और जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब यहाँ पर इस डायग्राम में आप देख पा रहे हो, सबसे पहले हम एक एक करके देखेंगे कि यहाँ पर जो स्प्रिंग है बिल्कुल इस तरीके से ऊपर नीचे जो है स्विंग कर रही है, ठीक है, ऊपर नीचे स्विंग कर रही है। तो यहाँ कहीं बीच पर इसकी क्या होगी, माध्य स्थिति होगी, और माध्य स्थिति के इधर और उधर जो है यहाँ पर जो है अधिकतम आयाम पर जो है स्प्रिंग जो है स्विंग कर रही है। अब यहाँ पर देख पा रहे हो आप हॉरिजॉन्टल, ठीक है, तो यहाँ पर जो है हॉरिजॉन्टल मतलब यहाँ पर तो लटका हुआ है स्प्रिंग पर, यहाँ पर जो है खींच रहे हैं या दबा रहे हैं, खींच रहे हैं या दबा रहे हैं, बिल्कुल जो हम लोगों ने वर्क एनर्जी पावर कार्य ऊर्जा और शक्ति वाले चैप्टर में इस तरह के पढ़ा था। तो यहाँ पर विस्थापन हो रहा है, माध्य स्थिति के दोनों ओर क्या हो रहा है, विस्थापन हो रहा है। यहाँ पर विस्थापन की जो विस्थापन हो रहा है, इस विस्थापन को हम क्या कंसिडर करेंगे, एल कंसिडर करेंगे, ठीक है। जब इस विस्थापन को अगर हम यहाँ पर एल कंसिडर करेंगे, या फिर यहाँ पर भी हम इस विस्थापन को क्या करेंगे, एल कंसिडर करेंगे। एक बार जो है धना आ, मतलब धना, धनात्मक दिशा में एक बार बढ़ रहा है विस्थापन, एक बार घट रहा है विस्थापन, ठीक है। तो ये विस्थापन जो है वो किसके समानुपाती होगा, तो प्रत्यानयन बल के समानुपाती होगा। किसके समानुपाती होगा, प्रत्यानयन बल के समानुपाती होगा, ठीक है। अब ये प्रत्यानयन के बल के समानुपाती तो है, पर जब सरल आवर्त गति करेगा तो किस प्रकार से जो है ये सरल आवर्त गति का जो ग्राफीय निरूपण करते हैं वो किस प्रकार से बनता है, ये साइन वेव आपको कैसे प्राप्त होता है विस्थापन के कारण, y बराबर जो हम लोगों ने a sine omega t के बारे में जो हम लोगों ने पढ़ा, बिल्कुल इस तरीके से विस्थापन कैसे बनता है ये चित्र में आपको दिखाया जा रहा है, तो आसानी से आप यहाँ पर समझ पा रहे होंगे। बढ़ते हैं आगे और हम स्प्रिंग के बारे में डिटेल पे यहाँ पर बात करते हैं, ठीक है। तो जब हम यहाँ पर स्प्रिंग के बारे में डिटेल में बात करते हैं, ये अभी अभी आप लोगों ने देखा, बिल्कुल यहाँ पर ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला पॉइंट आपकी क्या है, ये वाला जो पॉइंट आपकी माध्य स्थिति, राइट, माध्य स्थिति, और माध्य स्थिति के ऊपर ये वाला जो है आपका अधिकतम आयाम और यहाँ पर ये वाला जो है आपका न्यूनतम आयाम स्प्रिंग के लिए, जिस तरह से आपको सरल आवर्त गति दोलन करते हुए यहाँ पर स्प्रिंग ब्लॉक के द्वारा प्राप्त हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि इस लंबाई को हम लोगों ने एल माना ना, विस्थापन जो हो रहा है इसको हमने क्या माना, एल माना। तो यहाँ पर जो प्रत्यानयन बल लगेगा स्प्रिंग ब्लॉक के लिए, स्प्रिंग ब्लॉक के लिए जो प्रत्यानयन बल लगेगा वो किसके समानुपाती हमने कंसिडर किया, यहाँ पर एल के समानुपाती कंसिडर किया, ठीक है। और यही एल को हम जो है वर्क एनर्जी पावर में एक्स कंसिडर किए थे, पर कोई बात नहीं, आप एल या एक्स कुछ भी यहाँ पर ले सकते हो, पर यहाँ पर एक्स और वाई विस्थापन में हम ऑलरेडी यूज कर चुके हैं, इस वजह से डिफरेंशिएट क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पर एल का इस्तेमाल कर रहे हैं। जब समानुपाती का चिन्ह हटाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, माइनस के एल, क्या हो जाएगा, माइनस के एल हो जाएगा, ठीक है। अगर हम L बराबर मान लो कि यहाँ पर जो विस्थापन हो रहा है, अगर मान लो एकांक विस्थापन हो, तो एकांक विस्थापन के लिए यहाँ पर प्रत्यानयन बल जो है वो किसके बराबर हो जाएगा, यहाँ पर प्रत्यानयन बल जो है बल नियतांक के बराबर हो जाएगा। किसके बराबर हो जाएगा प्रत्यानयन बल, बल नियतांक के बराबर हो जाएगा। ये के का क्या है हमारा, ये जो के है इसको स्प्रिंग नियतांक या फिर इसको बल नियतांक दोनों ही बोलते हैं, ठीक है, इस ये। और अगर मान लो कि आपका बल अगर मान लो कि एकांक हो गया, अगर मान लो कि आपका बल एकांक हो गया, ठीक है, तो बल अगर एकांक हो गया तो अब हम लोगों को के और एल के बीच का रिलेशन मिलेगा। क्या मिलेगा, के और एल के बीच का रिलेशन मिलेगा। तो नियतांक होने पर के और एल के बीच का जो रिलेशन होगा इस तरीके से इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा, ठीक है, इस तरीके से क्या होगा, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा, ठीक है। तो यहां पर हम आगे जो है बल नियतांक और इस स्प्रिंग ब्लॉक में दोलन गति के दौरान हो रहे विस्थापन के बीच भी हम क्या बना सकते हैं, ग्राफ बना सकते हैं, जो कि इस तरह से प्लॉट किया जा सकता है। कैसे प्लॉट किया गया है ये ग्राफ, तो हम लोगों ने यहाँ पर y अक्ष में, y अक्ष में हमने क्या प्रदर्शित किया, यहाँ पर y अक्ष में हमने जो है बल नियतांक को प्रदर्शित किया और इधर x अक्ष में हम लोगों ने जो है स्प्रिंग की लम, आ, मतलब कि यहाँ पर जो स्प्रिंग की में विस्थापन जो हो रहा है इस विस्थापन को हमने प्रदर्शित किया, ठीक है। अब यहाँ पर जो हमें रिलेशन मिला है के जो है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, है ना, व्युत्क्रमानुपाती है किसके, जो L लंबाई है, ठीक है, L लंबाई का जो विस्थापन हो रहा है इसके व्युत्क्रमानुपाती है, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होगा कि अगर यहाँ पर जो है विस्थापन की जो लंबाई है अगर वो बढ़ती जाएगी तो बल नियतांक का मान क्या होता जाएगा, घटता जाएगा, ठीक है, क्या होता जाएगा, घटता जाएगा। जैसे जैसे यहाँ पर स्प्रिंग के विस्थापन की लंबाई बढ़ती जाएगी और वैसे वैसे यहाँ पर बल नियतांक का मान क्या होगा, घटता जाएगा। तो इस तरीके से हम जो है स्प्रिंग ब्लॉक के लिए ग्राफ यहाँ पर बना सकते हैं और स्प्रिंग ब्लॉक के लिए ग्राफ बनाने समझने के बाद, ग्राफ समझने के बाद हमको यहाँ पर समझना है, जैसे कि मान लो कि ये आपका स्प्रिंग है, ठीक है। अब इसको स्प्रिंग लोलक क्यों बोल रहे हैं, तो आपने देखा कि किस तरीके से ये माध्य स्थिति के इधर और उधर क्या कर रहा था, गति कर रहा था। यहाँ पर इस डायग्राम में माध्य स्थिति के इधर और उधर गति कर रहा है, ठीक है। चलो, तो यहां पर यहां पर जैसे कि मान लो कि यहां पर जो है आ, हम इसको रिलेट करेंगे किससे, एम अल्फा से, मतलब एम अल्फा का मतलब जो है जो बाह्य बल लग रहा है, ठीक है। अगर मान लो कि हमारे पास जो है यहां पर बाह्य बल लगेगा F बराबर m अल्फा स्प्रिंग लोलक के लिए, ठीक है। अब इसके विपरीत दिशा में हमारे पास क्या कार्य करेगा, प्रत्यानयन बल, ठीक है, प्रत्यानयन बल कार्य करेगा। तो F बराबर यहाँ पर चलो विस्थापन को हम माइनस एक्स मान लेते हैं, ठीक है। ये जो विस्थापन हो रहा है ये प्लस एक्स और ये माइनस एक्स, मतलब कम हो रहा है और एक क्या हो रहा है, ज्यादा हो रहा है, एफ एक्स, ठीक है। और अगर x के रूप में हम यहाँ पर विस्थापन को कंसिडर कर रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम क्या करेंगे, अब ये हमारा समीकरण एक और ये हमारा क्या हो गया समीकरण दो। लेकिन जब हम यहाँ पर त्वरण की बात करते हैं, ठीक है, तो त्वरण बराबर क्या होता है, त्वरण बराबर यहाँ पर अल्फा dv बटे dt, है ना, dv बटे dt, और ये v जो है वो क्या होता है, विस्थापन, तो ये d बाई डी टी और ये v के जगह में मैं अगर रख सकती हूँ तो क्या रख सकती हूँ, dx बटे dt रख सकती हूँ, ठीक है। अगर इसको हमको मिला जुला के लिखना है तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, dx का वर्ग और dt का वर्ग। इस तरीके से हम त्वरण को जो है विस्थापन के रूप में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। त्वरण को हम क्या कर सकते हैं, विस्थापन के रूप में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमको यहाँ पर इस सरल स्प्रिंग के लिए, इस स्प्रिंग के लिए हमको क्या ज्ञात करना है, इस स्प्रिंग के लिए हमको ज्ञात करना है आवर्तकाल, ठीक है। तो ये सारे प्रोसीजर से हम आगे जो है इसको ज्ञात कर पाएंगे, ठीक। अब इसके बाद ये हो जाने के बाद यहां पर जो है आप ये पहले वाले इक्वेशन में अल्फा की जगह आप क्या रखेंगे, अगर m, ये d का वर्ग x बटे ये dt का वर्ग आप रखेंगे, ठीक है। और दूसरा जो है समीकरण यहां पर माइनस माइनस के एक्स हो गया आपका, क्या हो गया ये माइनस के एक्स हो गया, ठीक है। अब यहां पर जो है अब नेक्स्ट क्या कर सकते हो आप, d का वर्ग x dt का वर्ग, ठीक है। नेक्स्ट आप कर सकते हो इस m को नीचे ला सकते हो, ये क्या हो जाएगा माइनस के बटे m और ये हो गया क्या x, ठीक। अब ये समीकरण हम लोगों को प्राप्त हो गया, तो कहीं ना कहीं ये जो त्वरण के बराबर है आपको ये k बटे x, के बटे m और ये जो x आपको मिल रहा है ये किसके बराबर है आपका त्वरण के बराबर, राइट। अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में हम क्या कर सकते हैं, नेक्स्ट स्टेप में हम क्या कर सकते हैं बताओ।
क्या कर सकते हैं नेक्स्ट स्टेप में, ये जो समीकरण हम लोगों को मिला है इसको सबसे पहले तो हम बॉक्स में भर सकते हैं, ठीक है। अब त्वरण के बारे में और हमको सोचना है, त्वरण को और हम किस तरीके से लिख सकते हैं, तो त्वरण को जो है हम अगर विस्थापन x कंसिडर कर रहे हैं तो हमारे पास त्वरण ओमेगा स्क्वायर y हम लोगों को मिल रहा था, तो क्योंकि हमने विस्थापन को यहाँ पर x कंसिडर कर लिया है तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, ओमेगा स्क्वायर x लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इसकी जगह में, इसकी जगह में जो है आप लिख सकते हैं माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स बराबर आप लिख सकते हैं माइनस के बटे एम और ये x, ठीक है, माइनस के बटे एम और ये x। और यहां से आप जो है कैंसिल कर सकते हैं किसको, इस x और x को कैंसिल करके ये आपका आ जाएगा माइनस और माइनस भी कैंसिल हो जाएगा, ओमेगा का वर्ग के बटे एम, क्या आ जाएगा, ओमेगा का वर्ग के बटे एम। वैसे आपको ये ओमेगा का वर्ग के बटे एम ये रिलेशन पहले भी जब हम लोगों ने सरल आवर्त गति के लिए बल का नियम अभी अभी पढ़ा था तो वहां पर भी हम लोगों को प्राप्त हुआ था, ठीक है। ये रिलेशन जो हम लोगों को प्राप्त हुआ है ओमेगा का वर्ग के बटे एम, यहां से आप क्या लिख सकते हो, ओमेगा बराबर वर्गमूल आप लिख सकते हो के बटे एम। क्या लिख सकते हो, ओमेगा बराबर वर्गमूल के बटे एम, ठीक है। तो ये अभी हम लोगों ने सरल आवर्त गति के लिए तो ज्ञात किया ही था, पर साथ ही साथ हम लोगों ने यहाँ पर किसके लिए ज्ञात किया, स्प्रिंग के लिए भी ज्ञात कर लिया। किसके लिए ज्ञात कर लिया, स्प्रिंग के लिए भी ज्ञात कर लिया। अब हमारे पास क्या होता है, आवर्त काल बराबर, आवर्त काल बराबर दो पाई बटे ओमेगा, ओमेगा के जगह आप वैल्यू रखेंगे दो पाई बटे वर्गमूल के बटे एम, ठीक है। क्या हो जाएगा ये आपका दो पाई वर्गमूल एम बटे के, ठीक है। ये आपका क्या हो जाएगा, सूत्र हो जाएगा। और बहुत ही महत्वपूर्ण सूत्र स्प्रिंग के लिए, क्योंकि स्प्रिंग के रिलेटेड न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आपको एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसलिए जो है आप इसको जो है स्टार मार्क लगा सकते हैं, क्योंकि ये एग्जाम में आपको बिल्कुल देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। अब जैसे आप लोगों ने आवर्त काल के लिए लिखा है, इसी तरीके से आवृत्ति के लिए भी आप लिखेंगे। तो आवृत्ति के लिए अगर लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, एक बटे दो पाई वर्गमूल एम बटे के, इसको आप करेक्ट करके लिखेंगे तो ये हो गया एक बटे दो पाई वर्गमूल के बटे एम, वर्गमूल के बटे एम। तो यहां से आपको किसका सूत्र मिल गया, यहां से आपको मिल गया आवृत्ति का सूत्र। तो बिल्कुल इसको भी आप स्टार मार्क लगाएंगे। और आवर्तकाल या आवृत्ति आपको कैलकुलेट करने के लिए, या हो सकता है कि आपको बल नियतांक कैलकुलेट करने के लिए बोल दे, तो इस तरीके से आप लोगों को ये जो सूत्र है वो इस्तेमाल करने हैं, काम आने हैं ये सूत्र आपको स्प्रिंग के लोलक के लिए। अब इसके बाद हम स्प्रिंग के संयोजन की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे, स्प्रिंग के संयोजन की बात करेंगे। तो यहाँ पर देखो अभी तक हमारे पास एक स्प्रिंग हुआ करता था, ठीक है। अभी तक इस तरीके से हमारे पास क्या होता था, यहाँ पर एक स्प्रिंग हुआ करता था, जिसको जो है हम इस तरीके से आ, मतलब यहाँ पर सरल आवर्त गति करा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से ग्राफ बन रहा है, ठीक है, इस तरीके से ये लटका हुआ है। लेकिन अगर अगर हमारे पास दो स्प्रिंग है और उन दो स्प्रिंग को हमको जोड़ना है, दो स्प्रिंग को हमको जोड़ना है तो यहाँ पर हम इन स्प्रिंग का संयोजन दो तरीके से कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? एक तो हम या तो फिर स्प्रिंग को एक के बाद एक जोड़ सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो एक के बाद एक जो है यहाँ पर लटकाया गया है, ये आपकी पहली स्प्रिंग हो गई और ये यहाँ पर ये आपकी दूसरी स्प्रिंग हो गई। तो ये जो संयोजन है आपका क्या कहलाता है? श्रेणी क्रम। क्या कहलाता है? श्रेणी क्रम संयोजन। ठीक है, एक के बाद एक आप लोगों ने जो है संयोजन के बारे में पढ़ा ही है, आप लोगों ने प्रतिरोध का भी संयोजन इसी तरीके से किया था। यहाँ पर स्प्रिंग का संयोजन करना है और ये आपका बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है क्योंकि इसके रिलेटेड न्यूमेरिकल या इसके रिलेटेड डेरिवेशन, इसके रिलेटेड थ्योरी आपको एग्जाम में बिल्कुल पूछ सकता है। और यहाँ पर जो है हम लोगों ने आजू बाजू में इस तरीके से जो है स्प्रिंग को जोड़ दिया है, जो कि क्या कहलाता है आपका समानांतर क्रम संयोजन। क्या कहलाता है? समानांतर क्रम संयोजन। ठीक है, इस समानांतर क्रम संयोजन के लिए और जो श्रेणी क्रम संयोजन हम लोगों ने देखा है इसके लिए हमको क्या करना है, इसके लिए हमको डेरिवेशंस करने हैं। तो वन बाय वन हम इनके डेरिवेशंस देख लेते हैं। सबसे पहले अगर हम क्या करेंगे, श्रेणी क्रम संयोजन के लिए जब डेरिवेशन करेंगे तो यहाँ पर हम लोगों ने इसको पहली वाली स्प्रिंग माना, ये आपकी पहली स्प्रिंग है, ये आपकी क्या है, पहली स्प्रिंग है, और यहाँ पर ये जो है आपकी वो दूसरी स्प्रिंग, राइट। अब यहाँ पर पहली स्प्रिंग का जो स्प्रिंग नियतांक है इसको हमने K1 consider किया है, दूसरी स्प्रिंग का स्प्रिंग नियतांक हमने K2 consider किया है। पर यहाँ पर जो है हमने जो द्रव्यमान लटकाया हुआ है ये m द्रव्यमान भी जो है लटका हुआ है, तो इस वजह से दोनों पर जो यहाँ पर बल कार्य करेगा, प्रत्यानयन बल कार्य करेगा, वो बल समान बल कार्य करेगा क्योंकि समान यहाँ पर मतलब कि इस तरीके से लटका हुआ है। ठीक है, तो दोनों ही स्प्रिंग के लिए जो फोर्स होंगे वो क्या होंगे, एक होंगे। दोनों ही स्प्रिंग के लिए फोर्स जो है वो एक होंगे, लेकिन दोनों के स्प्रिंग नियतांक यहाँ पर अलग अलग हैं, दोनों के स्प्रिंग नियतांक अलग अलग हैं। ठीक है, तो यहाँ पर इनके जो विस्थापन होंगे, माध्य स्थिति के दोनों ओर जो विस्थापन होंगे उनको हम क्या कंसिडर करेंगे, x1 और x2, मतलब कि यहाँ पर विस्थापन अलग अलग होंगे। ठीक है, तो यहाँ पर जो कुल विस्थापन होगा श्रेणी क्रम संयोजन में, ठीक है, देखो श्रेणी क्रम संयोजन में हमारे पास क्या है, तो यहाँ पर जो है आ, हमारे पास K1 है पहले वाले स्प्रिंग के लिए और विस्थापन हमारे पास x1 है और बल जो है F ही लग रहा है, और दूसरे वाले के लिए K2 spring नियतांक, विस्थापन है हमारा x2 और बल यहाँ पर क्या लग रहा है, F ही लग रहा है, और दोनों के लिए m द्रव्यमान है, दोनों के लिए ही क्या है, दोनों के लिए ही m द्रव्यमान है, राइट। उसके बाद नेक्स्ट हम देखेंगे, क्योंकि यहाँ पर विस्थापन अलग अलग है, x बराबर, तो कुल विस्थापन क्या हो जाएगा, कुल विस्थापन x1 और x2 का योग हो जाएगा, तो ये हो गया x1 plus x2, ये क्या हो गया आपका कुल विस्थापन। ठीक है, तो ये आपका क्या हो गया, समीकरण एक, कुल विस्थापन आपका ये हो जाएगा। अब हम प्रत्यानयन बल के रिलेशन की बात करेंगे, विस्थापन के समानुपाती होता है विपरीत दिशा में, तो प्रत्यानयन बल सबसे पहले F जो है वो समानुपाती हो जाएगा आपके x के, समानुपाती का चिन्ह हटाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, F बराबर माइनस माइनस के एक्स, F बराबर क्या हो जाएगा, माइनस के एक्स। और बिल्कुल इसी तरह से, इसी तरीके से आपका जो है F1 वो क्या हो जाएगा समानुपाती x1 के, जो क्या हो जाएगा F1 बराबर minus K one X one, sorry F one नहीं ओनली F, क्योंकि बल समान है, बल क्या है समान है, तो बिल्कुल F बराबर क्या हो जाएगा पहले वाले के लिए माइनस के वन एक्स वन, ठीक है। इसके बाद दूसरे वाले के लिए क्या हो जाएगा, बल समानुपाती हो जाएगा दूसरे वाले विस्थापन के लिए, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा F बराबर माइनस के टू एक्स टू होगा, यस और नो, बिल्कुल होगा, ठीक है। अब इस तरीके से हम लोगों को जो है बल जो है निकल गए। अब हमको क्योंकि यहाँ पर बल जो है प्राप्त हो चुके हैं, है ना, बल प्राप्त हो चुके हैं। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे। हाँ, ये जो हमको मिल गया, इसके बाद हम जो है देखेंगे यहाँ पर F बराबर हमको मिला माइनस के वन एक्स वन, तो इसको हम लिख सकते हैं एक्स वन बराबर F बटे माइनस एफ बटे के वन, ठीक है। और हमको क्या मिला था F बराबर माइनस के टू एक्स टू, तो इसको हम लिख सकते हैं एक्स टू बराबर F माइनस एफ बटे के टू। अब एक्स वन और एक्स टू क्यों लिखा हमने, एक्स वन और एक्स टू क्यों लिखा हम लोगों ने, क्योंकि हमारे को ये पता है कि यहाँ पर जो है दो जो दोनों विस्थापन का योग है वो कुल विस्थापन के बराबर है, ठीक है, तो इसलिए वो समीकरण हमको यूजफुल होगी। और इसी तरीके से हम यहाँ पर x बराबर लिख सकते हैं कैपिटल F बाई के, है ना, जो हम लोगों को यहाँ पर पहले वाले समीकरण यहाँ से प्राप्त हुआ था, यहाँ से भी x बटे x बराबर हम f बाई क्या लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं f by k minus F by k। अब हमारे पास क्या है, ये जो समीकरण है x बराबर x one plus x two, यहां पर हम क्या करेंगे, ये सारी वैल्यूज जो है आपकी एक दो और ये तीन, ये तीनों वैल्यूज क्या करेंगे यहां पर रख देंगे, तो क्या हो जाएगा ये समीकरण माइनस एफ के बराबर माइनस एफ यहां पर के वन प्लस यहां पर क्या हो जाएगा माइनस एफ के टू, ठीक है। आप देख पा रहे हैं कि दोनों ही साइड क्या है, एफ आपका कॉमन निकल रहा है, तो एफ आपका क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा, माइनस भी कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ पर क्या आ जाएगा वन बाई के बराबर one by K one plus one by K two, ठीक है। और यहाँ पर ये जो के है कुल कुल के, ये के जो है वो क्या है तुल्य है कि नहीं, तुल्य है, ठीक है। अब ये तुल्य जो है वो किसका है, श्रेणी क्रम मतलब कि सीरीज का है, तो इसको आप जो है या तो के तुल्य लिख सकते हैं या फिर आप इसको के एस भी लिख सकते हैं, एस फॉर सीरीज, जो आपका मन चाहे वो आप लिख सकते हैं। तो यहाँ पर जो है श्रेणी क्रम के लिए तुल्य स्प्रिंग नियतांक यानी कि बल नियतांक आपको प्राप्त हो गया है, और ये काफी इंपॉर्टेंट है ये डेरिवेशन, या फिर ये आपको न्यूमेरिकल में भी पूछ सकता है जिस जो आपने श्रेणी क्रम के लिए प्राप्त किया है। जैसे हमने श्रेणी क्रम के लिए प्राप्त किया वैसे ही हम यहाँ पर समानांतर क्रम के लिए भी प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको बस ये चीजें देखनी है कि यहाँ पर जो है स्प्रिंग नियतांक पहले स्प्रिंग का के वन, दूसरे स्प्रिंग का के टू, हर स्प्रिंग का स्प्रिंग नियतांक सेम तो नहीं होगा, अलग अलग ही होगा, लेकिन क्योंकि यहाँ पर एक दूसरे के आजू बाजू में जो है समानांतर रूप से लटकाकर यहाँ पर नीचे में m द्रव्यमान लगाया गया है, ठीक है। अब यहाँ पर क्योंकि दोनों बराबर रूप से खिंचाव महसूस कर रहे हैं, दोनों क्या कर रहे हैं, बराबर रूप से खिंचाव महसूस कर रहे हैं, तो दोनों का ही जो विस्थापन है वो बराबर होगा, x होगा। परंतु इस बार क्या होगा, क्योंकि स्प्रिंग नियतांक अलग है तो इनके जो प्रत्यानयन बल है वो क्या हो जाएंगे, अलग अलग हो जाएंगे। और यहाँ पर प्रत्यानयन बल अगर इनके अलग अलग हो गए हैं तो यहाँ पर जो है कुल बल हमको निकालना होगा जो कि दोनों स्प्रिंग के बलों के योग के बराबर होंगे, ठीक है। तो इस बार जो है आ, फिर से हम देखेंगे F के साथ विस्थापन का रिलेशन जो है वो आपका F समानुपाती x, तो यहाँ पर जो है F बराबर माइनस के एक्स, इस बार किसके लिए है, समानांतर क्रम यानी कि पैरेलल के लिए है, तो इसलिए हम लोगों ने क्या लिख दिया, के पी लिख दिया, ठीक है। क्या लिख दिया, के पी लिख दिया। अब इसी तरीके से F1 का भी देख लेते हैं, तो F1 समानुपाती हो जाएगा किसके, x के। F1 किसके समानुपाती हो जाएगा, x के समानुपाती हो जाएगा। लेकिन जब हम F1 के लिए यहाँ पर समानुपाती का चिन्ह हटाएंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, F1 बराबर माइनस के वन, स्प्रिंग नियतांक अलग है, यहाँ पर स्प्रिंग नियतांक अलग है तो माइनस के वन एक्स, और F2 समानुपाती हो जाएगा, विस्थापन सेम है परंतु स्प्रिंग नियतांक अलग है, जब हम यहाँ पर समानुपाती का चिन्ह हटाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस के टू एक्स, क्या हो जाएगा, माइनस के टू एक्स। तो यहाँ पर ये आपको समीकरण एक और ये आपको समीकरण दो और ये आपको समीकरण तीन प्राप्त हुआ है, जो कि आपको ये जो मेन हमारा समीकरण है इस वाले समीकरण में ये समीकरण एक दो तीन की वैल्यूज आपको रखनी है, रख सकते हैं आप वैल्यूज। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर F बराबर F one plus F two, यहाँ पर क्या मिला था आपको माइनस के पी और x बराबर, ये कहाँ क्या मिला था माइनस के वन एक्स प्लस ये माइनस के टू एक्स, ठीक है। अब इस बार हमको x एक जैसा लग रहा है, यहाँ पर समानांतर क्रम में विस्थापन एक समान है, तो क्या हो जाएगा आपका x जो है वो कैंसिल हो जाएगा, और कैंसिल हो जाने के बाद ये माइनस भी आपका कैंसिल हो जाएगा, क्या हो जाएगा ये माइनस भी कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। और ये आपका आ जाएगा k1 प्लस के टू के योग के बराबर। तो इस बार जब हम समानांतर क्रम की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं, इस बार जब हम समानांतर क्रम की बात कर रहे हैं तो समानांतर क्रम के लिए आप देख सकते हैं कि दोनों स्प्रिंग के क्या है, दोनों स्प्रिंग के जस्ट योग के बराबर है। यहाँ पर क्या है, इस पहले वाले में क्या मिल रहा था कि यहाँ पर जो है इस इस कुल नियतांक का जो व्युत्क्रम है दोनों स्प्रिंग के व्युत्क्रम के योग के बराबर था, और यहाँ पर क्या है दोनों स्प्रिंगों के योग के बराबर है। समानांतर और श्रेणी क्रम के लिए यहाँ पर हमको अलग अलग प्राप्त हुए हैं। इसका हम कंक्लूजन लिख सकते हैं, यहाँ पर फर्स्ट वाले फर्स्ट वाले यहाँ पर यहाँ पर लिख सकते हैं हमको सीरीज में क्या मिला, सीरीज में हमने प्राप्त किया एक बटे के एस बराबर एक बटे के वन प्लस एक बटे के टू, ठीक है। और यहाँ पर हम लोगों को क्या मिला, के पी मतलब समानांतर क्रम के लिए हम लोगों को मिला के वन प्लस के टू, ठीक है। तो ये हमारा जो है कंक्लूजन हो गया किसके लिए, स्प्रिंगों के संयोजन के लिए। अगला, स्प्रिंग के संयोजन के बाद, स्प्रिंग के संयोजन के बाद हम बात करेंगे सरल लोलक के बारे में, जो काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण सरल लोलक। वैसे अभी तक जो सरल आवर्त गति में हम बार बार एग्जाम के एग्जाम्पल लेकर के पढ़ रहे थे वही आपका सरल लोलक है। तो यहाँ पर आपको सरल लोलक को समझने में बहुत ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, जस्ट इसकी परिभाषा देख लेते हैं कि यहाँ पर अगर किसी भारी द्रव्यमान के किसी बिंदु कण को हम क्या करते हैं, किसी अवितान्य मतलब कि जिसमें तनाव महसूस ना हो ऐसी तार से अगर हम क्या करते हैं, तार से जो लटका देते हैं, पूरा फ्लेक्सिबल होना चाहिए, लचकदार होना चाहिए। और यहाँ पर ये जो तार है इसको हम लोगों ने क्या कंसिडर किया है, भारहीन, लचकदार और अवितान्य। ये जो है इस रस्सी से जिससे लटकाया गया है उसके यहाँ पर गुण बताए जा रहे हैं, क्योंकि अगर ये लचकदार नहीं हुआ तो इस तरीके से ये सरल आवर्त गति सिंपली नहीं करेगा। अगर इसका भार हो गया, ठीक है, अगर इसका भार हो गया तो फिर यहाँ पर जब हम यहाँ पर इस सरल लोलक के लिए जो हम यहाँ पर आवर्तकाल वगैरह कैलकुलेट करेंगे तो वो सारा कुछ गड़बड़ हो जाएगा। इस वजह से हमको इस तरह का, इस तरह का जो है लटकाने का जो भी मटेरियल हम यूज करें, तार यूज करें, पाइप यूज करें, रस्सी यूज करें, कुछ भी करें, पर उसमें ये गुण होने चाहिए, ठीक है। इसको हम क्या करते हैं, ऊपर से एकदम कहीं से दृढ़ आधार से क्या करते हैं, दृढ़ आधार से हम इसको बांध कर लटका देते हैं और यहाँ पर जो है घर्षण रहित दोलन कराया जा रहा है। क्या घर्षण रहित दोलन कराया जा रहा है। ये भारी बॉल को इस तरीके से दोलन कराना, ये निकाय ही क्या कहलाता है, सरल लोलक कहलाता है। आपने जो घड़ी का एग्जाम्पल देखा होगा, वो दीवार घड़ी का जो मैंने आपको एग्जाम्पल दिखाया था, तो बिल्कुल उसी तरह से इसमें नीचे पर जो लटकाया गया था वो एक सरल लोलक की भांति ही व्यवहार कर रहा था। अब ये सरल लोलक की भांति जब व्यवहार करता है तो किस तरीके से सरल आवर्त गति करता है, सरल आवर्त गति का जो है यहाँ पर साइन वेव बनाता है, गति करते हुए जो यहाँ पर ग्राफ हम निरूपित करेंगे किस तरीके से साइन वेव लगातार। और आप देख रहे हैं कि यहाँ पर इस तरह से जो है अधिकतम आयाम और न्यूनतम आयाम फिक्स्ड है इसका, ठीक है, बिल्कुल इस तरीके से निरंतर रूप से क्या कर रहा है, ये सरल आवर्त गति कर रहा है। क्या कहलाता है, सरल लोलक कहलाता है। क्या कहलाता है, सरल लोलक कहलाता है। अब इस सरल लोलक के बारे में हमको गति, सरल लोलक के बारे में जो है हमको गति का समीकरण निकालना है, ठीक है। अब यहाँ पर इस गति के समीकरण को निकालने के लिए, इस गति के समीकरण को निकालने के लिए सबसे पहले हमने ये दृढ़ आधार से ये जो रस्सी लटकाई हुई है, दृढ़ आधार से ये जो रस्सी लटकाई हुई है, ठीक है, इसको हम कहते हैं प्रभावी लंबाई। क्या कहते हैं हम इसको, प्रभावी लंबाई।
ठीक है, ये प्रभावी लंबाई क्यों कहलाती है? क्योंकि जो है यहाँ पर ये केंद्र से कंसिडर करी जाती है। कहाँ से कंसिडर करी जाती है? तो बिल्कुल यहाँ केंद्र से लेकर के यहाँ पर दृढ़ आधार के इस कॉर्नर तक के पूरा जो लंबाई है वो प्रभावी लंबाई आपकी कहलाती है। ठीक है, अब प्रभावी लंबाई के बाद अब यहाँ पर क्या हो रहा है, सरल लोलक जो है सरल आवर्त गति कर रहा है। अब सरल लोलक के इस सरल आवर्त गति के लिए हमको आवर्त काल का व्यंजक ज्ञात करना है, जो गति का हमारा समीकरण होगा। अब इस समीकरण को ज्ञात करने के लिए, इस समीकरण को ज्ञात करने के लिए हम लोग यहाँ पर चित्र में जो है डिफरेंट डिफरेंट चीजों को हम जो है समझेंगे। अब देखो यहाँ पर जो है ये इस भारहीन रस्सी से लटका हुआ एक सरल लोलक क्या कर रहा है, यहाँ पर आवर्त गति कर रहा है, दोनों तरफ गति कर रहा है। लेकिन जब हम यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर ये पी बिंदु पर पहुंचकर ये कहाँ पर पहुंच रहा है, ये अधिकतम आयाम पर पहुंच रहा है। ठीक है, चरम स्थिति है ये, इसकी क्या है, चरम स्थिति, जो ऑलरेडी हम इसके जितने भी मूलभूत पद पढ़ते हुए आए हैं। अब यहाँ पर जो विस्थापन हो रहा है इस दिशा में, ये जो विस्थापन है इसको हम लोगों ने क्या कंसिडर किया है, वाई कंसिडर किया है। अब हमने जो है यहाँ पर ये जो सरल लोलक लिया था, काफी भारी सरल लोलक लिया है। कैसा लोलक लिया है हमने, काफी भारी सा सरल लोलक लिया है। तो इस भारी से सरल लोलक का जो भार है, इस भारी से सरल लोलक का जो भार है वो क्या होगा, बिल्कुल पृथ्वी के केंद्र की तरफ होगा, नीचे की ओर, पृथ्वी के केंद्र की तरफ। तो जब ये यहाँ पर इस पी बिंदु पर पहुंचेगा तो यहाँ पर भी इसका भार किधर होगा, नीचे की ओर, ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर, पृथ्वी के केंद्र की तरफ mg यहाँ पर भार कार्य करेगा। ठीक है, और जब ये यहाँ पर पहुंच रहा है तो ऑब्वियस सी बात है कि रस्सी में तनाव तो लगेगा ही। न्यूटन के गति के नियम में आप लोगों ने तनाव बल के बारे में भी पढ़ा था। और साथ ही साथ इसका जो विस्थापन है, इस कोणीय विस्थापन को हम क्या कंसिडर कर रहे हैं, थीटा कंसिडर कर रहे हैं, कोणीय विस्थापन जब अधिकतम चरम स्थिति पर पहुंच रहा है तो। ठीक है, अब यहां पर जो है क्या करेगा, माध्य स्थिति में लाने के लिए, माध्य स्थिति में इसको जो है वापस से लाने के लिए यहां पर क्या कार्य करता है, प्रत्यानयन बल कार्य करता है। क्या कार्य करता है, माध्य स्थिति में लाने के लिए यहां पर प्रत्यानयन बल कार्य करता है, जिसका कार्य क्या होता है, ये इसको केंद्र की तरफ लाने का प्रयास करता है। ये कहां क्या लग रहा है यहाँ पर, ये जो आपको एरो मैंने दिखाया है ये प्रत्यानयन बल लग रहा है। ठीक है, अब इस प्रत्यानयन बल को हमको ज्ञात करना है ताकि हम यहाँ पर ओमेगा की वैल्यू ज्ञात कर सके और आवर्तकाल ज्ञात कर सके। तो कैसे ज्ञात कर पाएंगे इसको, तो यहां पर ये जो प्रत्यानयन बल है, यहां पर ये जो प्रत्यानयन बल है, ठीक है, ठीक, तो प्रत्यानयन बल इस दिशा में लग रहा है। अब हम देख पा रहे हैं कि हमारे पास यहाँ पर क्या है, mg भार है। ठीक है, अगर हम क्या करेंगे, इस mg को घटक में डिवाइड करेंगे, ठीक है, अगर हम इसको घटक में डिवाइड करेंगे तो इसके घटक जो है, एक घटक इस दिशा में बन रहा है और दूसरा घटक इस दिशा में बन रहा है। घटक में डिवाइड करने के लिए हमको कोण चाहिए, तो देखो यहाँ पर जो ये कोण है, ठीक है, बिल्कुल ऐसा ही कोण जो है, अगर ये ऊर्ध्वाधर लाइन नीचे यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, और बिल्कुल इसके सीधे में यहाँ पर जो है ये लाइन हम लोगों को प्राप्त हो रही है, तो यहाँ पर ये वाला कोण जो है वो हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल थीटा हो जाएगा। और ये कोण अगर हमारा थीटा हो रहा है तो अब घटक में डिवाइड करना काफी ज्यादा आसान है, जो कि ऑलरेडी यहाँ पर डिवाइड किया गया है एम जी कॉस थीटा, और इधर जो है ये वाला घटक एम जी साइन थीटा। क्या है ये वाला घटक जो है एम जी साइन थीटा, ठीक है। अब अगर हम प्रत्यानयन बल की बात करेंगे, प्रत्यानयन बल की बात करेंगे तो यहाँ पर ये जो साइन थीटा वाला जो घटक है, क्या है, जो साइन थीटा वाला आपका घटक है, ठीक है, वो क्या हो जाएगा आपके आ, साइन थीटा वाला जो घटक है वो आपके प्रत्यानयन बल के बराबर हो जाएगा, F बराबर एम जी साइन थीटा, ठीक है। और माइनस में क्योंकि हम प्रत्यानयन बल की बात कर रहे हैं तो विपरीत दिशा में आपका प्रत्यानयन बल कार्य कर रहा है इस तरीके से। अब यहाँ पर, यहाँ पर अगर ये हम सरल लोलक को इस तरीके से गति कराते हैं तो ये जो थीटा कोण होता है, थीटा कोण जो होता है ये बहुत ही ज्यादा छोटा होता है, थीटा कोण बहुत ही ज्यादा छोटा होता है। और अगर बहुत ज्यादा छोटा है थीटा कोण तो हम क्या कर सकते हैं, साइन थीटा को लगभग हम थीटा के बराबर मान सकते हैं, ठीक है। तो ये जो समीकरण है यहाँ पर लगभग हम साइन थीटा को थीटा के बराबर मानते हुए यहाँ पर हम समीकरण लिख लेंगे माइनस एम जी थीटा। क्या लिख लेंगे हम यहाँ पर समीकरण जो है माइनस एम जी थीटा, ठीक है। और वैसे थीटा हो या साइन थीटा हो तो इसके बारे में जो है हम लोगों ने एक जब पहले हम लोगों ने समीकरण निकाले थे, ठीक है, समीकरण निकाले थे तो वहां पर हम लोगों ने साइन थीटा या अप्रोक्सीमेटली जो थीटा है इसके बराबर हम लोगों के क्या निकाला था, लंब बटे कर्ण। क्या निकाला था, लंब बटे कर्ण। और ये कोण के सामने वाला क्या होता है, लंब, और ये कोण का आ, मतलब कि लंब यहाँ पर क्या होता है, ये कर्ण होगा, और ये आपका जो है ये लंबाई जो है यहाँ पर कर्ण हो जाएगी, ठीक है। और यहाँ से आपका थीटा बराबर, थीटा बराबर आपका क्या हो गया, वाई बटे एल। तो इस समीकरण में हम क्या लिख सकते हैं, एम जी वाई बटे एल भी लिख सकते हैं हम थीटा की जगह पर। क्या लिख सकते हैं हम, थीटा की जगह पर y बटे एल हम लिख सकते हैं, ठीक है। अब ये जो बल होता है, ये जो प्रत्यानयन बल होता है, वैसे हमारे पास बाह्य बल भी होता है m अल्फा, त्वरण को हम यहाँ पर सरल आवर्त गति में अल्फा कंसिडर कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास पहले से ऑलरेडी एक समीकरण है माइनस एम जी वाई बटे एल, ठीक है। एक समीकरण हम लोगों को यहाँ पर क्या मिल गया, अल्फा का। अब ये दो समीकरण जो हमारे पास हैं, इन दोनों को अगर हम क्या करेंगे, तुलना करेंगे, क्या करेंगे, तुलना करेंगे, तो आप देख पाओगे क्या हो जाएगा तुलना करने पर, जो है एक तरफ m अल्फा हो गया और एक तरफ क्या हो गया, माइनस एम जी वाई बटे एल, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो द्रव्यमान है, ये सरल लोलक का द्रव्यमान जिसको हमने क्या कर दिया, कैंसिल कर दिया, और यहां से हमको रिलेशन मिल गया अल्फा बराबर, अल्फा बराबर जो है माइनस जी वाई बटे एल।
ये रिलेशन हमको जो है यहाँ समीकरण से प्राप्त हुआ, ठीक है। क्या हुआ यहाँ पर समीकरण से प्राप्त हुआ, तो हम लोगों ने जो है आ, सरल आवर्त गति का एक समीकरण देखा था, t बराबर दो पाई वर्गमूल त्वरण बटे विस्थापन, देखा था। क्या देखा था हम लोगों ने? ये समीकरण कभी देखा था, त्वरण बटे विस्थापन का समीकरण बिल्कुल देखा था, हाँ। तो यहां से ये जो हमको प्राप्त हुआ है, ठीक है, इसके द्वारा हम क्या करेंगे, आवर्तकाल का व्यंजक ज्ञात करेंगे। कैसे ज्ञात कर सकते हैं, तो अल्फा बराबर माइनस जी और ये हमारा क्या हो गया, y बटे एल। अब इस समीकरण में आप देख सकते हो ये त्वरण है, ये y क्या है, विस्थापन। अगर हम इनको इस तरीके से लिख दें, ठीक है, तो इस तरीके से लिख दे तो क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, y बटे एल, y बटे एल, विस्थापन को अगर हम नीचे ले आते हैं तो ये क्या हो जाएगा, g बटे एल। फिलहाल के लिए आप माइनस को इग्नोर कर सकते हैं क्योंकि हम यहाँ पर परिमाणों की बात कर रहे हैं, ठीक है। हमको क्या करना पड़ेगा, अगर इसको उल्टा कर देंगे y बटे अल्फा, तो ये क्या हो जाएगा, एल बाई जी, ठीक है। तो प्लीज यहाँ पर एक चीज आप करेक्ट कर लो, ठीक है। हम जब आवर्तकाल का सूत्र पढ़ते हैं, आवर्तकाल का सूत्र पढ़ते हैं तो कंफर्म करेंगे आप लोग देख करके, ऑलरेडी हमने इसके पहले जो है ज्ञात किया है, वहां पर विस्थापन बटे त्वरण होता है कि त्वरण बटे विस्थापन होता है, तो एक बार आप जो है कंफर्म करेंगे, कंफर्म करेंगे मुझे जल्दी से फटाफट, पहले Notes पलटा कर आप देखेंगे क्या होता है। I think यहाँ पर जो है एल बाई जी आना है, विस्थापन बटे त्वरण होता है, त्वरण बटे विस्थापन नहीं। प्लीज इसको करेक्ट कर लो, इसको करेक्ट कर लो। ये आपका जो है क्या होगा, विस्थापन बटे त्वरण, क्या होगा ये आपका विस्थापन बटे त्वरण। कोई बात नहीं, करेक्ट कर लेते हैं। देखो इसी तरीके से अगर आप कंफ्यूज हो रहे हो, अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप जो है अगर गलती, अगर कभी गलती अगर आपका हो जा रहा है, गलती से भी अगर आपका गलती हो जा रहा है तो आप जो है करेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल हम इसका पीछे जाकर भी एक बार जो है एक आप क्विक रिविजन करते हुए, क्विक रिविजन करते हुए भी हम देख लेते हैं कि इसके पहले जब हम लोगों ने आवर्तकाल के बारे में ज्ञात किया था, कब ज्ञात किया था भाई, देखते हैं, शायद हमने बल के बारे में पढ़ा, उसके पहले हमने कहीं ज्ञात किया था। हाँ, अल्फा बटे वाई, अल्फा बटे वाई हमको जो है ओमेगा की वैल्यू मिली थी, राइट। अब यहां पर ये जो हमको मिला था, ये जो हमको मिला था वो हमको क्या मिला था, बिल्कुल जी हाँ। तो इस तरीके से ये हमारा रिवाइज भी हो गया। कोई बात नहीं, कंफ्यूजन पॉसिबल है क्योंकि जब हम यहाँ पर बात करेंगे किसकी, आवृत्ति की अगर हम बात करेंगे तो ये आवृत्ति बराबर एक बटे दो पाई क्या हो जाएगा आपका, एक बटे दो पाई त्वरण बटे विस्थापन, ठीक है, तो बिल्कुल कंफ्यूजन पॉसिबल है, इस चीज का ध्यान आपको भी रखना है एग्जाम में। ठीक है, बिल्कुल। तो सारे कॉन्सेप्ट अगर क्लियर रहेंगे तो कंफ्यूजन होने के बावजूद भी आप चीजों को क्या कर पाओगे, करेक्शन कर पाओगे। ठीक है, आ जाते हैं हम वापस, कहाँ आ जाते हैं, सरल लोलक के आवर्तकाल के व्यंजक में। आ जाओ भाई जल्दी से, सरल लोलक के आवर्तकाल का व्यंजक। ठीक है, बिल्कुल आ गया। यहां पर हम क्या लिख सकते हैं, हाँ ये जो है हम लोगों ने लिख दिया है, ये जो हम लोगों ने लिख दिया है। अब हमारे पास जो है हमने अभी अभी कंफर्म कर लिया है कि आवर्तकाल का क्या होता है, दो पाई, क्या, विस्थापन बटे त्वरण, विस्थापन बटे त्वरण। ठीक, अब यहां से आपका क्या हो जाएगा, t बराबर दो पाई, विस्थापन की जगह में आपको रखना है y, त्वरण की जगह में आपको रखना है अल्फा। अब यहां से आपको y बटे अल्फा बराबर प्राप्त हुआ है L बाई जी सरल लोलक के लिए। तो सरल लोलक के लिए अगर आपको प्राप्त हुआ है, क्या करोगे यहां पर, L बाई जी अगर आप यहां पर वैल्यू रख दोगे तो ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण आवर्तकाल का व्यंजक सरल लोलक के लिए, इसका डेरिवेशन इंपॉर्टेंट है, इसके रिलेटेड न्यूमेरिकल आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट ये समीकरण तो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको तीन चार पांच जितना स्टार मार्क लगाना चाहो लगा सकते हो। सरल लोलक के आवर्तकाल का व्यंजक आपने निकाला है यहां पर। अब इस आवर्तकाल के व्यंजक की सहायता से, इस आवर्तकाल की व्यंजक की सहायता से, ठीक है, एक जो है सेकंड लोलक होता है, क्या होता है एक सेकंड लोलक, I think यहाँ पर सेकंड लोलक, कोई बात नहीं, सेकंड लोलक भी हम देख लेते हैं, हमारे पास कहीं तो भी स्पेस जरूर होगा। हाँ ये बिल्कुल हमारे पास स्पेस यहाँ पर खाली है, ठीक है। तो हमारे पास जो है, जो हम लोगों ने सरल लोलक देखा है, ठीक है, तो हम लोगों ने घड़ी का ऐसा लोलक देखा जो सेकंड लोलक कहलाता है। क्यों सेकंड लोलक कहलाता है? क्योंकि बेटा देखो ये जो सरल लोलक है, ठीक है, यहाँ पर ये जब सेकंड लोलक की जब हम बात करते हैं तो इसका जो आवर्तकाल है वो क्या होता है, फिक्स होता है दो सेकंड, ठीक है, दो सेकंड इसका आवर्तकाल फिक्स होता है। तो दो सेकंड का जो आवर्तकाल फिक्स आवर्तकाल है जिसका, ठीक है, वो सेकंड लोलक कहलाता है। क्या कहलाता है? सेकंड लोलक। अब ये जो सेकंड लोलक है इसकी प्रभावी लंबाई हम आराम से ज्ञात कर सकते हैं। कैसे? हमारे पास सूत्र है ये, ठीक है, ये बिल्कुल सूत्र है। हम दोनों पक्षों में क्या करेंगे, दोनों पक्षों में हम वर्ग करेंगे, तो ये टी का वर्ग हो जाएगा, ये चार पाई का वर्ग हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, एल बाई जी। अब यहां से हम क्या कर सकते हैं, एल बराबर प्रभावी लंबाई, ये क्या है हमारी सरल लोलक की प्रभावी लंबाई एल, ये कैलकुलेशन आता है आपको प्रभावी लंबाई का, बिल्कुल आपको इसके रिलेटेड न्यूमेरिकल मिलेगा। क्या हो जाएगा ये, जी और टी का वर्ग बटे क्या हो जाएगा, चार पाई का वर्ग। अब क्योंकि हम सेकंड लोलक की बात करते हैं, वैसे तो ये प्रभावी लंबाई का सूत्र आपका हर जगह एलिजिबल है, ठीक है, बिल्कुल जब सरल लोलक की सरल आवर्त गति हो रही है वहां सभी जगहों पर यह सूत्र जो है एलिजिबल है। और जब हम सेकंड लोलक की बात करते हैं तो वहां पर जो है हमको क्या करना है, प्रभावी लंबाई कैलकुलेट करने के लिए जी का मान आपको 9.8 मीटर पर सेकंड का वर्ग आपको रखना है और टी का मान आपको रखना है दो सेकंड। रखेंगे वैल्यू, वैल्यू रखेंगे तो क्या हो जाएगा, ये 9.8 गुणा क्या हो जाएगा दो का वर्ग और बटे में आपका हो जाएगा चार और पाई का वैल्यू रखेंगे तीन दशमलव एक चार और इस पूरे का वर्ग। जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे, करके देखना है आपको जरूर क्लास के बाद, ये लगभग जो है आपका 99.99 समथिंग कुछ आता है, जो कि आपके 100 सेंटीमीटर के बराबर होता है, या फिर आप जो है इसको लिख सकते हैं एक मीटर। तो आपकी जो प्रभावी लंबाई आती है यहाँ पर सेकंड लोलक की जो प्रभावी लंबाई आती है वो एक मीटर ही आती है। और ये न्यूमेरिकल के रूप में भी आपको पूछता है, थ्योरी के रूप में भी आपको पूछ सकता है, तो जरूर इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और इसको आप जरूर याद रखेंगे, क्योंकि यहाँ पर जो सेकेंड लोलक है इसका आवर्तकाल जो होता है वो क्या होता है, दो सेकेंड, और बिल्कुल प्रभावी लंबाई उसके लिए निकल कर आती है एक मीटर की। याद रखना है इस पॉइंट को बहुत अच्छे से आपको जरूर याद रखना है। और जो बचे हुए टॉपिक्स हैं, बचे हुए टॉपिक्स में हम यहाँ पर बात करेंगे पृथ्वी की त्रिज्या के तुलनीय लंबाई के सरल लोलक का आवर्तकाल। अब इस टॉपिक, ये टॉपिक जो है ये क्वेश्चन भी आपको पूछता है, ये सरल लोलक के अनुप्रयोग के जैसा आपका हो गया है। यहाँ पर जो है पृथ्वी की त्रिज्या को जो है सरल लोलक, पृथ्वी को जो है सरल लोलक कंसिडर किया गया है। और यहाँ पर ये हमारी क्या है, ये पूरी की पूरी हमारी पृथ्वी है, हमारा अर्थ है, और इस अर्थ को ही हम लोगों ने क्या कंसिडर किया, सरल लोलक कंसिडर किया। और जैसे सरल लोलक को हम लोगों ने क्या किया था, एक भारहीन अवितान्य रस्सी से जैसे दृढ़ आधार से ऊपर लटकाया था, बिल्कुल अगर आप इमेजिन करोगे कि पृथ्वी को इसी तरीके से सरल लोलक मानकर इस तरीके से लटका दिया जाए, ठीक है, तो यहाँ पर जो है क्या होगा, सरल आवर्त गति होगा, जिसके लिए यहाँ पर कोणीय विस्थापन जो है थीटा, और बिल्कुल इस रस्सी की जो प्रभावी लंबाई जिससे पृथ्वी को लटकाया जा रहा है, ऐसा इमेजिन करना है। डेरिवेशन भी इसका पूछता है और इसके रिलेटेड न्यूमेरिकल भी आपका, डेरिवेशन इसका नहीं पर न्यूमेरिकल आपको जरूर मिलेगा, इसलिए मैं सीधे सूत्र बताऊंगी। पर ये जो डेरिवेशन है वो भी आप चाहो तो कर सकते हो, क्योंकि पूरा पूरा ये निर्भर करता है। जैसे हम लोगों ने सरल लोलक के लिए आवर्तकाल का डेरिवेशन किया, प्रत्यानयन बल निकाला, बिल्कुल उसी तरह से निर्भर करता है। और वहां पर भी हम लोगों ने क्या किया था, प्रत्यानयन बल निकाला था। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो जो प्रत्यानयन बल है, आपको इसकी दिशा जो है इस तरीके से दिखाई जा रही है, यहाँ पर इस तरीके से दिखाई जा रही है। और ये जो है पृथ्वी का केंद्र और ये जो है पृथ्वी की पूरी त्रिज्या है, ठीक है, पृथ्वी की त्रिज्या, ये पृथ्वी की सतह का बिंदु है ए, और सतह के बिंदु से यहाँ पर विस्थापन को जो है क्या कंसिडर किया गया है, सतह के बिंदु से यहाँ पर विस्थापन को एक्स कंसिडर किया है। अब बेटा यहाँ पर थोड़ा सा जो चेंज होगा, बस वो चेंज यही होगा कि हमने जब सरल लोलक की बात करी थी तो देखो सरल लोलक के लिए सिंपल था कि ये सरल लोलक का जो भार है वो पृथ्वी की केंद्र की दिशा में है, तो जब यहाँ पर ये अधिकतम विस्थापन पर भी पहुंच रहा था, ठीक है, तो यहाँ पर जो है इसका भार नीचे की तरफ ही लग रहा था। लेकिन जब हम यहाँ पर पृथ्वी की बात कर रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, जब ये है पृथ्वी का जो वास्तविक केंद्र है, इस दिशा में जो है पृथ्वी के वास्तविक केंद्र की दिशा में आपका जो है यहाँ पर क्या कार्य करेगा, ये जो भार है वो पृथ्वी के वास्तविक केंद्र की दिशा में कार्य करेगा, ना कि ऊर्ध्वाधर नीचे की तरफ, ना कि ऊर्ध्वाधर नीचे की तरफ। ठीक है, एक बार यहाँ पर भी बना के बता देती हूँ। ये आपकी पृथ्वी है और ये पृथ्वी आपकी पहुंच गई है यहाँ पर, और यहाँ पर विस्थापन हम इसको x कंसिडर कर रहे हैं। ठीक है, अब यहाँ पर जो पृथ्वी का भार है वो पृथ्वी के वास्तविक केंद्र की तरफ कार्य कर रहा है, ना कि ऊर्ध्वाधर नीचे की तरफ। ठीक है, वास्तविक केंद्र की तरफ कार्य कर रहा है। अब क्योंकि यहाँ पर वास्तविक केंद्र की तरफ कार्य कर रहा है तो यहाँ पर विस्थापन तो क्या था, थीटा। तो हम लोगों ने पिछली बार क्या हुआ था, इधर जब कार्य कर रहा था तो थीटा हम लोगों ने ले लिया था, पर इस बार जो है ये थीटा तो थीटा रहेगा, परंतु ये वास्तविक केंद्र की तरफ है भार, तो वास्तविक केंद्र की तरफ भार होने के कारण, वास्तविक केंद्र की तरफ भार होने के कारण, देखो इधर है, ठीक है, तो ये हम कोण थीटा जो कंसिडर किए, तो ये वाला जो कोण है इस ये कहां से प्राप्त होगा, तो ये जो है वास्तविक केंद्र की तरफ कार्य कर रहा है। ठीक है, तो वास्तविक केंद्र मान लो आपका यहाँ है, तो यहाँ का कोण हमने फाई कंसिडर किया और ये कोण हम लोगों ने फाई कंसिडर किया, और इस तरीके से यहाँ पर जो कुल कोण बन रहा है, क्या बन रहा है, ये जो कुल कोण बन रहा है जिसको हम देखते हैं यहाँ पर, ये कुल कोण, ठीक है, इसको हम कंसिडर करेंगे थीटा प्लस फाई। क्या कंसिडर करेंगे, थीटा प्लस फाई। और यहां पर ये जो आ, आ, जो प्रत्यानयन बल है, प्रत्यानयन बल की दिशा इस तरीके से है, तो प्रत्यानयन बल के लिए आपको यहाँ पर जो है इस mg को, ये क्या लग रहा है, mg भार जो लग रहा है, इसको हम लोगों को घटक में डिवाइड करना ही पड़ेगा। घटक में डिवाइड करेंगे तो ये वाला हिस्सा आपका क्या आ जाएगा, mg cos, ठीक है, यहाँ पर ये वाला जो हिस्सा है इसको जो है हम प्रॉपर जगह सेट करके लिख लेते हैं। यहाँ पर जो आपका ये वाला हिस्सा है वो आ जाएगा mg cos theta plus alpha, ठीक है, mg cos theta plus alpha, और ये वाला जो हिस्सा है इसको मैं यहां पर लिख रही हूं mg sin theta plus alpha. और यहां से जो हमको ये घटक प्राप्त हुआ है जो प्रत्यानयन बल की दिशा में प्राप्त हुआ है, तो यहां से आपका प्रत्यानयन बल क्या हो जाएगा, minus m g sine theta plus alpha. और यहां से आपका डेरिवेशन शुरू होता है और इस डेरिवेशन को आप कंटिन्यू कर सकते हैं एज it is, जैसे मैंने आपको साइन थीटा बराबर जो है अप्रोक्सीमेटली साइन थीटा बराबर हम लोगों ने थीटा कंसिडर किया था क्योंकि ये कोण काफी छोटे होते हैं, ठीक है, तो उसी तरीके से यहाँ पर भी आपको करना क्या है, ये जो है इसको थीटा प्लस फाई कंसिडर करके आगे आपका ये जो बल का वैल्यू है वो मिल जाएगा, जो भी मिलेगा। डेरिवेशन यहाँ पर जो है मैं आपको नहीं करा रही हूँ क्योंकि सेम प्रोसीजर आपको फॉलो करना है जो आपने इसके पहले वाले डेरिवेशन में किया है, सेम आपको आवर्तकाल का समीकरण यहाँ पर ज्ञात करना होगा। और इसका मैं जो है जो चेंज होगा वो केवल और केवल थीटा प्लस फाई की वजह से होगा। जो आपको जो है थीटा प्लस फाई का ये जो चेंज है इसको करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, आप रिफर कर सकते हो। फाइनली जो आवर्तकाल का समीकरण प्राप्त होता है वो समीकरण मैं आपके लिए यहाँ पर लिख देती हूँ, जो कि क्या होता है, दो पाई वर्गमूल आर बटे क्या होता है जी, दो पाई वर्गमूल आर बटे जी और यहाँ पर एक प्लस आर बाई एल, ये समीकरण आपको प्राप्त होगा। आसानी से कर सकते हो, कोई भी बहुत बड़ी बात नहीं है। अब इसको लिख लेना है आपको बॉक्स में, डेरिवेशन आपको खुद से करके जरूर देखना है। बिल्कुल इसके पहले सरल लोलक की डेरिवेशन की तरह ही ये डेरिवेशन निकलना है और इस सूत्र को आपको बिल्कुल स्टार मार्क लगाना है। इसके रिलेटेड क्वेश्चन आपको बिल्कुल एग्जाम में देखने मिल सकता है। ये हो गया आपका सरल लोलक। अगर पृथ्वी को हम सरल लोलक मानकर उसका आवर्तकाल याद करें, आवर्तकाल का समीकरण हो गया। इसके बाद जो है हमको सिंपली जो है दोलन के जो है कुछ प्रकार हैं यहाँ पर, उन प्रकारों को समझना है जो कि काफी ज्यादा सरल और सिंपल है। तो सबसे पहला प्रकार है यहाँ पर मुक्त दोलन, ठीक है। अब इस मुक्त दोलन में क्या बताया जा रहा है, जो अभी तक सिंपली आप लोगों ने जो भी पढ़ा है वो मुक्त दोलन, फ्री दोलन, इसमें है कि एक्चुअल में जो इसका अधिकतम आयाम और इसका न्यूनतम आयाम निरंतर लगातार वही है, ठीक है। मान लो कि ये प्लस ए और इसको हम क्या मान लेते हैं माइनस ए, ठीक है, लगातार वही है, बिल्कुल ये निरंतर जो है इस तरीके से चला आ रहा है, चला कर रुक, मतलब कि यहाँ पर जो है ये कम नहीं हो रहा है, है ना, मतलब कंटिन्यूअसली बस बिल्कुल इसका आयाम लगातार उतना ही है, दोलन कर रहा है लगातार, है ना, मुक्त रूप से कंपन कर रहा है, तो ये मुक्त दोलन कहलाता है। जब कण का प्रत्यानयन बल के अधीन मूलभूत आवृत्ति से दोलन करना क्या हो, मुक्त दोलन कहलाता है। मूलभूत आवृत्ति मतलब कि अब इसकी आवृत्ति जो यहाँ पर शुरुआत में थी निरंतर वही आवृत्ति या उसी आवर्त काल के साथ यहाँ पर क्या कर रहा है, उसी आवृत्ति और उसी आवर्त काल के साथ ये क्या कर रहा है, मुक्त आवृत्ति के साथ दोलन कर रहा है, ठीक है। तो ये मुक्त कंपन कर रहा है, वाइब्रेट कर रहा है बिल्कुल लगातार। लेकिन अगर मान लो कि क्या होता है, कई बार जब आप स्प्रिंग को एक बार इस तरीके से क्या करते हो, एक बार हिला अगर खींच कर छोड़ देते हो तो क्या होता है, पहले जो स्टार्टिंग में जो है इसका जो प्रारंभिक आयाम है वो आपका जो है अधिकतम होता है, पर धीरे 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 क्या होते जाते हैं, ये जो आयाम है धीरे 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 कम होते जाते हैं। ये डायग्राम की मदद से आपको काफी आसानी से समझ में आ रहा होगा। ये जो है आपका रुद्धो अवमंदित या फिर रुद्ध दोलन कहलाता है, ठीक है। क्या कहलाता है, अनुमंदित या फिर रुद्ध दोलन कहलाता है। यहाँ पर क्या हो रहा है, दोलन का आयाम समय के साथ निरंतर क्या हो रहा है, आयाम समय के साथ निरंतर कम हो रहा है, अवमंदित दोलन कहलाता है। मान लो कि कोई वस्तु इस तरीके से अवमंदित दोलन कर रही है और उसको हम लोगों को इस तरह से मुक्त दोलन कराना है, ठीक है, तो इसको जो है हम कृत्रिम रूप से करवा भी सकते हैं। तो जब हम इसको कृत्रिम रूप से इस तरीके से मान लो कि जैसे कि जो हम लोगों ने अभी अभी देखा, ठीक है, इस तरीके से जो है अवमंदित दोलन अगर है, ठीक है, अवमंदित दोलन को हमको क्या कराना है, इस तरीके से मुक्त दोलन कराना है। तो मुक्त दोलन कराने के लिए अगर इसका आयाम जो है बिल्कुल अधिकतम और न्यूनतम आयाम वही सेम रहे, ठीक है, ऐसा कराने के लिए हम क्या कर सकते हैं, बाह्य रूप से जो है बल लगा सकते हैं। बाह्य रूप से क्या करते हैं, बल लगा सकते हैं ताकि जो है उसका मुक्त दोलन समाप्त ना हो, मुक्त दोलन निरंतर जो है करता रहे। अब ये दोलन जो है कैसे रहे, नियत रहे, तो इसके लिए जो है हम आ, मतलब कुछ बाह्य बल की आ, मतलब बाह्य स्रोत का हम क्या करते हैं, इस्तेमाल करते हैं। तो अब इस प्रकार का जो दोलन है वो चलित दोलन या प्रणोदित दोलन, मतलब हम उसको चला रहे हैं, ठीक है, तो हम चला रहे हैं चलित दोलन या प्रणोदित दोलन कह रहे हैं। आप क्योंकि हम इसको चला रहे हैं तो उसके आयाम को जो है हम अपने हिसाब से जितना चाहे रखना उतना हम रख सकते हैं, ए बी सी या डी, जैसे यहाँ पर विभिन्न प्रकार के अलग अलग आयामों की श्रेणी यहाँ पर बताई गई है, हम अपने अनुसार फिक्स रख सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो हम लोगों ने यहाँ पर अवमंदित दोलन पढ़ा है तो यहाँ पर बिल्कुल जो है इस प्रकार से इसका जो है क्या हो रहा है, आयाम बिल्कुल इस तरह से क्या हो रहा है, घट रहा है, ठीक है, लगातार निरंतर घट रहा है। तो ये हो गए दोलन के प्रकार, तीन प्रकार। अब यहाँ पर जो है अनुनादित दोलन या आयाम की हम बात कर रहे हैं तो सिंपली इस डायग्राम की मदद से समझना काफी ज्यादा आसान है। क्या हो रहा है देखो, जब आप इस तरीके से मान लो कुछ रखा हुआ है यहाँ पर जो है, आप इसको अगर क्या कर रहे हो, हथौड़े से मार रहे हो, ठीक है, तो यहाँ पर झन होगा, कंपन होगा, और यहाँ पर झन या कंपन जो होगा उसके परिणाम स्वरूप ये दूसरे वाले में भी असर हो रहा है। देखो यहाँ पर भी क्या हो रहा है, यहाँ पर तो इसको मारने से कंपन हो ही रहा है, पर साथ ही साथ यहाँ पर भी कंपन। अब देखो केवल इसको मार रहे हो तो यहीं पर कंपन होना चाहिए ना, इसमें, इसमें और इसमें कंपन नहीं होना चाहिए, पर होता है, ठीक है। तो ये किसकी वजह से हो रहा है, किसी एक को आपने मारा उसकी वजह से यहाँ पर जो है कंपन जो है बिल्कुल इस तरीके से क्या हो रहा है, ट्रांसफर हो रहा है। क्या हो रहा है, ट्रांसफर हो रहा है। इसको बोलते हैं अनुनाद का उत्पन्न होना। जैसे आप लोगों ने कई बार सुना होगा कि तानसेन जो है अपने गाने की मदद से वर्षा करा देते थे, बिल्कुल। तो क्योंकि जब वो अपना सुर निकालते थे तो उनके सुर में इतना जो है भयानक ताकतवर अनुनाद हुआ करता था कि उसकी वजह से वर्षा भी हो उठती थी, ठीक है। तो बिल्कुल ये इतना मतलब पावरफुल होता है दोलन या अनुनाद, ठीक है। तो इसका परिभाषा, जब किसी वस्तु पर ऐसा बाह्य आवर्ती बल लगाया जाता है, मतलब जो हथौड़े के द्वारा यहाँ पर बाह्य आवर्ती बल लगाया जा रहा है कि इसकी आवृत्ति वस्तु की स्वाभाविक आवृत्ति के बराबर होगी, ठीक है, तो वस्तु बहुत अधिक आयाम वाले प्रणोदित दोलन करते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखो ये वस्तु जो है प्रणोदित दोलन कर रहे हैं क्योंकि बाह्य स्रोत का इस्तेमाल किया गया है, बाह्य स्रोत का इस्तेमाल करके यहाँ पर जो है दोलन उत्पन्न हो रहा है, कंपन उत्पन्न हो रहा है, तो ये क्या कहला रहा है, प्रणोदित दोलन कहला रहा है। अब इसकी आवृत्ति क्या होगी, जो इसकी स्वाभाविक आवृत्ति होनी चाहिए, यहाँ पर जो इसकी स्वाभाविक आवृत्ति होनी चाहिए दोलन के लिए, उस आवृत्ति के बराबर होती है, समान होती है। और वस्तु के इस प्रकार दोलन को हम अनुनादीय दोलन या इस घटना को हम क्या कहते हैं, इस घटना को हम अनुनाद का उत्पन्न होना कहते हैं। और बहुत तरह के इंस्ट्रूमेंट्स में भी जो है अनुनाद उत्पन्न किए जाते हैं। तो ये अनुनाद के बारे में हम लोगों ने देखा।
और ये इस तरीके से हम लोगों ने सारे टॉपिक्स जो है इस चैप्टर के हमने कंप्लीट कर लिए हैं, कवर कर लिए हैं। तो आपका इस चैप्टर का One Shot जो है पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ जो है कंप्लीट होता है। एंड I hope आपको ये जो है One Shot काफी अच्छा लगेगा, जिसका रिवीजन आप आसानी से एक बार नहीं, दो बार नहीं, बल्कि बार बार आप कर सकते हैं। तो इसी तरीके से आप सभी प्यारे बच्चों के लिए सारे चैप्टर्स के One Shot हम लगातार लाते रहेंगे और बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस भी आपको इस चैनल पर लगातार मिलती रहेगी हमारे पूरे टीचर्स की टीम के द्वारा। तो बिल्कुल जुड़े रहना है हमारे साथ, बने हम रहना है हमारे साथ। मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में, और तब तक के लिए बाय बच्चों।